Hi everyone, so welcome to this new class. आज की क्लास में हम कंप्लीट करने वाले हैं कस्टम हेडर प्लस जितने भी सेक्शंस कल बचे रह गए थे वो सारे सेक्शंस हम यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। और इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि हम गूगल मैप्स या कॉन्टैक्ट फॉर्म किस तरह से अपने कॉन्टैक्ट पेज पे क्रिएट करते हैं, ठीक है। सो स्टे कनेक्टेड। फिर से मैं आपको कहूँगा एक से डेढ़ घंटे की क्लास ये होने वाली है। सो अपने mobile phone, social media site सब कुछ किनारे कर दीजिए इस एक से डेढ़ घंटे के लिए। काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आज आपको बताऊँगा। सो अगर आपके पास डायरी है, नोट्स वगैरह अगर आप बना रहे हो तो प्लीज़ पेंसिल और नोट्स वगैरह रेडी रखिए, ठीक है। <clears throat> So let me share my screen with you. All right, so ये है हमारी वेबसाइट wordpress one dot site. कल हमने ऑलमोस्ट इतना काम कर लिया था और हम इस वेबसाइट को फॉलो अप कर रहे थे। बेसिकली मेरी कंपनी की साइट है। सो ये सेक्शन हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया था, ठीक है। अब इसके बाद हम ये वाला सेक्शन क्रिएट करने वाले हैं, ठीक है। इस टाइप का सेक्शन हम क्रिएट करेंगे। सो ऑलमोस्ट मैंने आपको पहले भी बताया है, कोई भी सेक्शन क्रिएट करने से पहले आप उसका स्ट्रक्चर समझो कि वो बना कैसे है। तो यहाँ पे बेसिकली क्या किया गया होगा, एक सेक्शन लिया होगा, उस सेक्शन के अंदर फिर से एक इनर सेक्शन लिया है और उस इनर सेक्शन को दो कॉलम्स में डिवाइड किया। सो फर्स्ट वाले कॉलम में ये इमेज आ गई, सेकंड वाले कॉलम में ये हेडिंग, बड़ी heading, then divider, then text and then button put किया गया है, ठीक है। सो इस टाइप का सेक्शन हम फिर से क्रिएट करेंगे। ऑलराइट, नाउ जब आप पेज क्रिएट कर लोगे, और देखिए मैं ऑलरेडी लॉग्ड इन हूँ, दैट्स वाई यहाँ पे ब्लैक कलर की पट्टी आपको दिखाई दे रही है। अगर आपको इस होम पेज का एडिटिंग मोड इनेबल करना है, यानी एलिमेंटर वाली स्क्रीन को इनेबल करना है, तो यहाँ पे टॉप पे पहले से ही ऑप्शन आ जाएगा एडिट विथ एलिमेंटर, इस पर आप क्लिक करो। <coughs> सॉरी, सो आपकी एलिमेंटर की स्क्रीन देखिए लोड होना स्टार्ट हो जाएगी। ये एलिमेंटर की स्क्रीन लोड हो रही है, यानी कि होम पेज का जो एडिटिंग मोड है वो डायरेक्टली आप फ्रंट एंड से भी इनेबल कर सकते हो। बस शर्त ये है कि आपको एडमिन में लॉगिन होना मैंडेटरी है, ठीक है। तो ये आ गया एडिटिंग मोड। अब इसके बाद फिर से हम एक नया सेक्शन यहाँ से लेंगे, तो आप प्लस पे क्लिक करो, ये एक सेक्शन आ गया वन कॉलम वाला, ठीक है। अब इसके अंदर हम लेंगे एक इनर सेक्शन, तो ये है इनर सेक्शन जो कि दो कॉलम्स में डिवाइडेड है। सो फर्स्ट वाले कॉलम में हम दिखाएंगे इमेज, सेकंड वाले कॉलम में जो भी टेक्स्ट, हेडिंग, बटन वगैरह पुट किया है वो हम इसमें पुट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पहले प्लस पे क्लिक करते हैं, लेफ्ट हैंड साइड पे ये पैनल ओपन हो गया। इमेज दिखाने के लिए हमारे पास होता है इमेज विजेट, आप इसे ड्रॉप कर दो यहाँ पर। ओके, ये आ गया इमेज का place holder. Left hand side पे इसकी सेटिंग ओपन हो गई है। अगर आप फिर से सेटिंग ओपन करना चाहते हो तो आप राइट क्लिक करो एंड देन एडिट इमेज, तो इसकी सेटिंग ओपन हो जाती है। <clears throat> ना यहाँ पर आप देखो इमेज वाला सेक्शन है, चूज इमेज, इस पर आप क्लिक करोगे। ओके, इससे पहले मैं इस वाली इमेज को डाउनलोड कर लेता हूँ। So let's save this image. So यहीं वेबसाइट से हमने इसको डायरेक्टली सेव भी कर लिया है। इसके बाद अपलोड फाइल्स में चलते हैं, देन सेलेक्ट फाइल्स, और ये है वो इमेज, इसे हमने यहाँ पर अपलोड कर लिया। तो देखिए मीडिया लाइब्रेरी में ये वाली इमेज भी यहाँ पे डिस्प्ले होने लगी। इसके बाद आप इंसर्ट मीडिया पे क्लिक करो, ये इमेज हमारी उठ करके यहाँ पर आ गई, ठीक है।
सेकंड चीज़ क्या है, कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है हु वी आर. अब ये बेसिकली एक हेडिंग है, तो हम क्या कर सकते हैं, इस वाली हेडिंग को डुप्लीकेट कर लो। सब कुछ डुप्लीकेट पे चलता है यहाँ पे। एलिमेंटर में आपको एक बार मेहनत करनी होती है, उसके बाद आप बार बार डुप्लीकेट कर सकते हो, ठीक है। अब इस वाले टेक्स्ट को हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं, just like who we are बना दिया। इसके बाद अलाइनमेंट आप इसका लेफ्ट कर लो, क्योंकि हमने यहाँ पर देखिए अलाइनमेंट लेफ्ट किया हुआ है। दूसरा टेक्स्ट है हमारे पास लो कॉस्ट वेब डेवलपमेंट, इसे भी यहाँ से कॉपी करेंगे हम। So let's copy it from here. Okay, और यहाँ पर ये बड़ा वाला हेडिंग है तो इसे डुप्लीकेट कर लो आप। Then we have to drag it and drop it over here like this. फिर सेम मैकेनिज्म है, इस टेक्स्ट को आप यहाँ से डिलीट करो और जो कॉपी टेक्स्ट था उसे हम यहाँ पे पेस्ट करेंगे। <clears throat> आई थिंक मेरे गले में थोड़ी सी दिक्कत है, बट प्लीज़ बियर इट। और इसके बाद फिर हम अलाइनमेंट कर लेते हैं लेफ्ट और फॉन्ट साइज़ थोड़ा छोटा कर लेंगे। तो यहाँ पे टाइपोग्राफी में जाना होता है स्टाइल के अंदर, और यहाँ से हम फॉन्ट का साइज़ छोटा कर लेते हैं लाइक दिस, ठीक है। इतना करना आपको आ गया। इसके बाद ये है डिवाइडर वाले एरोप्लेन्स, जो बेसिकली हमने मोस्टली यूज़ किए हुए हैं। तो इन एरोप्लेन्स को हम कैसे दिखाएंगे, कोई इशू नहीं है, ये वाले डुप्लीकेट करेंगे ऊपर से, ठीक है। तो इसको हम यहाँ से डुप्लीकेट करते हैं, ये हमने यहाँ से डुप्लीकेट किया, ओके। इसके बाद ड्रैग कर दो and then drop it over here. It's really very very simple. फिर से अलाइनमेंट आप इसको लेफ्ट कर दो। जैसे ही कोई भी एलिमेंट पे आप क्लिक करोगे या ड्रैग एंड ड्रॉप करोगे तो उसकी सेटिंग्स बाय डिफ़ॉल्ट लेफ्ट में ओपन हो जाती है, ठीक है। आफ्टर दैट यहाँ पे काफ़ी सारा बड़ा सा टेक्स्ट लिखा हुआ है, ये इसे आप यहाँ से कॉपी करो। ये हमने कॉपी किया। <clears throat> Then we can go on to the editing mode, और यहाँ पर फिर से लॉन्ग टेक्स्ट के लिए यहाँ पे लॉन्ग टेक्स्ट लिखा ही हुआ था, इसे आप डुप्लीकेट करो, डुप्लीकेट हो गया। देन पेंसिल आइकन पे माउस रखो और ड्रैग कर दो यहाँ पर। बाकी बाद में इस बॉक्स के अंदर जाके आप टेक्स्ट को तो चेंज कर ही सकते हो। तो हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया कॉपीड टेक्स्ट लाइक दिस, ठीक है। अलाइनमेंट हम कर देंगे यहाँ पर इसका left. So it's really very very simple. अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आप यहाँ पे देखोगे, ये इमेज है, इसकी हाइट देखिए कितनी है, हाइट यहाँ से लेकर के यहाँ तक है। बट राइट वाले कॉलम में आप देखो जो टेक्स्ट हमने लिखा हुआ है इसकी हाइट यहाँ से स्टार्ट होती है, मतलब जहाँ से टेक्स्ट लिखा है वहाँ से सिर्फ बटन तक जा रही है। यानी कि सेकंड वाले कॉलम में जो इस पूरे टेक्स्ट यानी जो पूरा कंटेंट है इसके ऊपर वाइट स्पेस है, नीचे भी वाइट स्पेस है और दोनों इक्वल वाइट स्पेस है। यानी ये जो चीज़ आ रही है ना, ये पूरे सेंटर में आ रही है, इस वाले कॉलम में वर्टिकल सेंटर में आ रही है। तो वर्टिकल सेंटर में हम कैसे कर सकते हैं, अगर आप यहाँ अपने साइड पे देखोगे तो देखो सारा टेक्स्ट ऊपर चिपक गया, तो नीचे काफ़ी सारा वाइट स्पेस आ गया। तो हम क्या कर सकते हैं, इस टेक्स्ट के ऊपर और नीचे इक्वल वाइट स्पेस पुट करेंगे। तो इसके लिए हमें करना क्या होगा, इस कॉलम की सेटिंग में चलो, एडिट कॉलम, लेआउट के अंदर एक ऑप्शन मिलता है वर्टिकल अलाइन। तो वर्टिकल अलाइन यहाँ पे डिफ़ॉल्ट है, आप इसे कर दो मिडिल, तो ऑटोमेटिकली ये मिडिल में अलाइनमेंट हो जाएगा इसका, यानी इक्वल स्पेस ऊपर भी आ गया, इक्वल स्पेस नीचे भी आ गया। इस तरह से हम ये वाला सेक्शन भी क्रिएट कर सकते हैं। अब इसके बाद ये वाला you know section जो है वो ऊपर वाले से काफ़ी हद तक क्लोज है, काफ़ी हद तक चिपक गया है, तो कोई इशू नहीं है। जैसा मैंने आपको कल की क्लास में बताया था, आप इसके सेटिंग में जाओ, यानी सेक्शन के सेटिंग में जाओ, इसमें एडवांस्ड में जाके <clears throat> जो टॉप की मार्जिन है आप इसे इंक्रीज़ कर दो। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल 25 कर देते हैं, तो गैप आ गया, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ इसको अपडेट करेंगे। ओके, अब न्यू टैब में इस पेज को अगर ओपन करना है तो देखो लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ टॉप पे दिया होता है हैमबर्गर का आइकन, इस पर आप क्लिक करो और ये है व्यू पेज। तो इस पर राइट क्लिक करके open link in new tab, देखिए न्यू टैब में ये लिंक ओपन हो गया, आ गया। इसके बाद यहाँ पर आप देख लो ये सेक्शन हमने क्रिएट कर लिया है, ऑलमोस्ट ऐसा ही है जैसा यहाँ पे बनाया हुआ है। अभी एनिमेशन पे आप मत जाओ, एनिमेशन मैं नेक्स्ट क्लास में आपको बताने वाला हूँ, तो नेक्स्ट क्लास भी आपको मिस नहीं करनी है, ठीक है। इस टाइप का सेक्शन हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया। ये कार वाला सेक्शन है, ये भी मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताऊंगा कि मैंने मूवेबल कार किस तरह से बनाई है। ये कार जब हम स्क्रॉल करते हैं तो मूव करती है, आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद ये वाला सेक्शन क्रिएट करते हैं, इसे हम कहते हैं बेसिकली कॉल टू एक्शन। कुछ टेक्स्ट यहाँ पे लिखा होगा, बटन यहाँ पे लगा होगा और उस बटन पे क्लिक करने में कोई एक्शन परफॉर्म होता है, यानी कि यूज़र कॉन्टैक्ट पेज पर रीडायरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कैसे कर सकते हैं, बहुत सिंपल सा लॉजिक है। आप यहाँ सबसे पहले जाओ, एक सेक्शन ले लो, सबसे पहला सेक्शन ही लेना होता है हर जगह, ठीक है। हमने सेक्शन ले लिया, इस सेक्शन का बैकग्राउंड कलर हमें सेट करना है, तो आप सेक्शन की पहले सेटिंग में जाओगे, then we have a style, और स्टाइल में आपको मिलेगा बैकग्राउंड टाइप। अब यहाँ पर हम ग्रेडियंट बैकग्राउंड लगाएंगे, तो ये देखिए ग्रेडियंट का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करो। ग्रेडियंट का मतलब दो कलर का कॉम्बिनेशन, ठीक है, याद रखना है आपको, दो कलर से कॉम्बिनेशन को हम ग्रेडियंट कहते हैं। अब एक नई चीज़ आपको बताने वाला हूँ मैं। <clears throat> मान लीजिए ये मेरी वेबसाइट है, ठीक है, ऑफकोर्स मेरी ही वेबसाइट है ये। अब इस वेबसाइट में ये जो कलर है, देखो यहाँ पे क्या देखोगे आप, लेफ्ट हैंड साइड पे थोड़ा सा डार्क ब्लू है, राइट हैंड साइड पे थोड़ा ग्रीनिश टाइप का कलर हो गया, यानी कि ये अलग कलर है और ये वाला कलर अलग है, और दोनों को मिक्स करने पे बीच में थोड़ा सा मिक्सचर आ रहा है। मतलब अगर हमें दोनों कलर का कोड निकालना है कि एग्जैक्ट ये कौन सा कलर है, इसे हमें पता करना है, तो कैसे करोगे आप? बहुत अच्छा लॉजिक बता रहा हूँ। आप इस जगह पहले माउस रखो, फिर राइट क्लिक करो। राइट क्लिक करने पे आपको मिलेगा इंस्पेक्ट का ऑप्शन। ये है इंस्पेक्ट या इंस्पेक्ट एलिमेंट भी हो सकता है, ठीक है। आपने इंस्पेक्ट पे क्लिक किया, एक पैनल ओपन बन के ओपन हो जाएगा, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। यहाँ पे आप देखो ये मिलेगा आपको you know कुछ कलर पिकर का बेसिकली आइकन होता है ये, इस पर आप क्लिक कर दो। जैसे ही आप क्लिक करोगे देखिए लेफ्ट हैंड साइड पे बॉल बन के आ गई है ना। अब जहाँ जहाँ आप मूव करोगे उसका कलर कोड देखो आपको सिक्स लेटर्स में दिखाई दे रहा होगा, है ना। ये ये वाला कलर कौन सा है, C C two seven zero eight आ रहा है। इसी तरह से अगर मैं कार के ऊपर लेके जाऊंगा तो देखिए कलर कौन सा हो गया, hash tag E C A E two two.
मतलब ये हेक्सा कोड होता है किसी भी कलर का। तो स्पेसिफिक इस कलर का कोड ये है। अब अगर हमें इस कलर को कॉपी करना है तो आप सिंपली यहाँ माउस मूव करो और देखो कलर कोड क्या है, zero zero C E, sorry C nine C C. यहाँ पे आप सिंपली क्लिक कर दो और ये कलर कॉपीड हो गया, ठीक है। अब हम आते हैं अपने एलिमेंटर में और यहाँ पे फर्स्ट कलर जो है वो सिंपली आप देखो यहाँ पर भी बेसिकली होता क्या है, अगर आप कलर पैलेट यूज़ करोगे, कोई भी कलर यहाँ पे यूज़ करो, नीचे हेक्सा कोड इसका चेंज होता है। देखना आप, जैसे मूव करूँगा नीचे वाला बॉक्स देखो आप कलर चेंज हो रहा है ना, तो बेसिकली वो कोड होता है हेक्सा कोड। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, इस वाले कोड को डिलीट करेंगे। हमने ऑलरेडी कॉपी कर रखा है एक कोड अपनी वेबसाइट से, तो यहाँ पे आप पेस्ट कर दो। जैसे ही देखिए पेस्ट किया, एग्जैक्ट वही कलर आ गया जो कलर मैंने अपनी वेबसाइट पे यूज़ किया है। यहाँ पर दूसरा कलर है तो आप फिर से कलर पिकर पे, कलर पिकर पे क्लिक करो, लेफ्ट हैंड साइड पे जाओ और यहाँ पर आप क्लिक कर दो। अब ये वाला कलर कोड कॉपी हो गया। फिर से अपनी वेबसाइट पे चलते हैं, सेकंड कलर में हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे दूसरा वाला कलर कोड आ गया। इसके बाद आपको क्या करना होता है, एंगल चेंज करना है। तो एंगल आप चेंज कर लो कुछ इस तरह से, जैसा आपको सूटेबल लगे आप वैसा कर सकते हो, ठीक है। कुछ इस टाइप से देखिए मैंने एंगल चेंज कर दिया है। अब इसके बाद आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर समझना होगा। ये सेक्शन है, इसका बैकग्राउंड कलर भी सेट हो गया। एक अंदर इनर सेक्शन लिया गया होगा जिसमें पहला कॉलम काफ़ी बड़ा है, उसमें टेक्स्ट लिखा है, दूसरे वाले कॉलम में बटन रखा है, तो कोई इशू नहीं है। आप पहले तो यहाँ टेक्स्ट कॉपी कर लो, ये हमने यहाँ से कॉपी किया। अब इसके बाद हम इस वाले सेक्शन में एक इनर सेक्शन लेंगे, तो ये है इनर सेक्शन, हमने यहाँ से ड्रॉप किया इसको लाइक दिस। इसके बाद फर्स्ट वाले कॉलम में एक हेडिंग पुट करनी है। अब हेडिंग विजेट यहाँ से मत लो, आप सिंपली यहाँ देखो वाइट कलर का हमने ऑलरेडी ले रखा है ना, इसको आप डुप्लीकेट कर लो। डुप्लीकेट किया, ड्रैग कर दो और यहाँ पे आप ड्रॉप कर दो। उसके बाद सेम लॉजिक है, इस वाले टेक्स्ट को हटाएंगे और दूसरा वाला टेक्स्ट पेस्ट करेंगे लाइक दिस। फॉन्ट साइज आप छोटा कर दीजिए यहाँ पे टाइपोग्राफी में जा करके, तो ये हमने टाइपोग्राफी में फॉन्ट को छोटा कर दिया। नेक्स्ट लाइन क्या है, if you don't want to know, ठीक है, ऐसे भी कॉपी करते हैं। Then we can go back. अब यहाँ पे फिर से इस वाले टेक्स्ट को कॉपी करो, सॉरी डुप्लीकेट करो। Then we have to drag it over here, इसके जस्ट नीचे हमने ड्रैग कर दिया। टेक्स्ट हम यहाँ पर टोटल चेंज कर देंगे, so let's make it like this. बहुत सिंपल है। इसके बाद यहाँ पर हमें पुट करना है बटन, तो कोई इशू नहीं है, हमने ऑलरेडी बटन बनाया हुआ है ऊपर, इसे डुप्लीकेट करो, ये डुप्लीकेट किया। इसके बाद इस बटन को ड्रैग कर दो यहाँ पर, ठीक है, यहाँ ड्रॉप कर दिया। अब बटन पे हमने बेसिकली क्या किया था, ऊपर पे माइनस की निगेटिव मार्जिन को सेट किया हुआ था। तो आप सिंपली इस बटन की पहले सेटिंग में जाओ एडवांस्ड में, और देखो यहाँ पे टॉप मार्जिन निगेटिव की थी, दैट्स वाई बटन अपने कंटेनर से ऊपर उठ के चला गया। तो आप क्या करो, मार्जिन यहाँ पे बिल्कुल ज़ीरो रखो ताकि ये अपनी एग्जैक्ट डिफ़ॉल्ट लोकेशन पे आ जाएगा। अब इसके बाद दूसरी चीज़ देखो क्या है, आप यहाँ पे गौर करो, ये पहला वाला जो कॉलम है काफ़ी बड़ा है और नेक्स्ट वाला कॉलम छोटा है। तो पहले वाले कॉलम को बड़ा हम कैसे कर सकते हैं, ये भी नई चीज़ आपको सीखने को मिलेगी आज। यहाँ पर माउस पुट करो, जैसे देखो आप यहाँ माउस पुट करोगे सेंटर में तो एक इस टाइप का आइकन बन के आएगा। अब लेफ्ट क्लिक पे आप प्रेस करना है, लेफ्ट क्लिक प्रेस करो एंड देन ड्रैग कर दो इस तरह से।
तो देखो यहाँ पे विद भी आ रही है कि पहले वाले कॉलम की विद कितनी हो गई, सेकंड वाले कॉलम की कितनी विद हो गई। तो फॉर एग्जांपल 67.3% फर्स्ट वाला कॉलम है, 32.6% सेकंड वाला कॉलम है। ठीक है, इतना काफ़ी है। इसके बाद इस बटन को वर्टिकली मिडिल अलाइन करेंगे। जैसे हमने ये वाला टेक्स्ट अलाइन किया था सेंटर में, इसी तरह से इस बटन को भी वर्टिकली मिडिल अलाइन कर दो। तो कॉलम के सेटिंग में चलो, एडिट कॉलम, और यहाँ पे फिर से लेआउट के नीचे मिलेगा vertical align. Right now default है, इसे कर दो मिडिल। मिडिल हो गया। अब इसके बाद हमें कलर भी चेंज करना है। राइट नाउ वाइट कलर का बटन है ये, तो नॉर्मल स्टेट में हमें इस बटन को करना है वाइट और टेक्स्ट को करना है ब्लैक। तो चलते हैं अब बटन के सेटिंग में, ओके, स्टाइल में यहाँ पे नॉर्मल स्टेट है, तो नॉर्मल स्टेट में जो कलर होगा, कलर यानी बैकग्राउंड कलर, वो हो जाएगा white. Let's make it white. जो टेक्स्ट कलर होगा नॉर्मल स्टेट में वो होगा ब्लैक, हमने ब्लैक कर दिया। ठीक है, अब होवर स्टेट में चलते हैं, तो ये आ गई होवर स्टेट। होवर स्टेट में अब समझते हैं टेक्स्ट कलर बेसिकली क्या होगा। सबसे पहले टेक्स्ट कलर को हम करेंगे वाइट, और उसके बाद जो बैकग्राउंड कलर होगा होवर स्टेट में वो कैसा होने वाला है, कोई इशू नहीं है। चलो यहाँ पे हम कुछ और सा कलर ले लेते हैं, जस्ट लाइक पर्पल ही ले लेते हैं। ठीक है, तो अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है। जैसे ही मैंने होवर किया, यहाँ पे बैकग्राउंड कलर पर्पल हो गया और बटन का कलर हो गया, सॉरी टेक्स्ट का कलर हो गया वाइट। तो आपको ये लॉजिक भी यूज़ करना है कि बटन के कलर्स वगैरह नॉर्मल स्टेट में या you know hover state में किस तरह से वर्क करते हैं। इसके बाद आप इस सेक्शन को अपडेट करो। अपडेट करने से पहले एक काम और कर लेते हैं, पहले वाले कॉलम में भी जितना भी कंटेंट है उसको वर्टिकली मिडिल अलाइन कर लेंगे। ठीक है, इतना कर लेते हैं। ऊपर से आप देखो ये वाला टेक्स्ट इस सेक्शन के, आई मीन आउटर सेक्शन के बॉर्डर पे बिल्कुल स्टिक हो गया है। तो आप क्या कर सकते हो, गैप, अंदर के गैप को बढ़ाने के लिए कल मैंने बताया था हम क्या करते हैं, इंटरनल पैडिंग इंक्रीज करते हैं। तो आप आउटर सेक्शन पे चलो इसकी सेटिंग में, और यहाँ पे एडवांस्ड में जा करके टॉप और बॉटम की पैडिंग को थोड़ा सा इंक्रीज करेंगे। तो आप टॉप की पैडिंग जैसे ही यहाँ से इंक्रीज करोगे, देखिए गैप आ गया। इसी तरह से बॉटम की थोड़ी बहुत इंक्रीज कर लो, पाँच काफ़ी है। Then we have to update this page. Okay, at last हम होम पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। ऑल राइट, सो आप यहाँ पे देख सकते हो हमने ये सेक्शन भी सक्सेसफुली क्रिएट कर लिया है। मतलब किसी भी वेब पेज पे कंटेंट क्रिएट करना बहुत बहुत ईजी होता है। सेम यही मैकेनिज्म वर्क करता है। ठीक है, अब कोई नया सेक्शन क्रिएट करते हैं। अब बेसिकली ये वाला सेक्शन चलिए क्रिएट करेंगे। ये मैंने बेसिकली सर्विसेज वाला सेक्शन बनाया हुआ है। आप ये कैसे क्रिएट करोगे, कल की क्लास में बताऊंगा मैं कि एनिमेशन कैसे लगाते हैं। आज की क्लास में बताऊंगा कि आप इस टाइप का सेक्शन बनाओगे कैसे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लॉजिक समझना है। लॉजिक यहाँ पे क्या है, एक आउटर सेक्शन लिया होगा, उस आउटर सेक्शन को तीन कॉलम्स में डिवाइड कर दिया गया। ठीक है, तो एक आउटर सेक्शन हम यहाँ पे ले लेते हैं।
ओके, सो पहले तो हम यहाँ पर एक कॉलम का सेक्शन ले लेंगे जो बेसिकली एक आउटर सेक्शन हो जाएगा। अब इसके अंदर हम प्लस पे क्लिक करेंगे and then we have to take the inner section. अब एक नई चीज़ आपको और यहाँ पे सीखने को मिलने वाली है कि अगर आपको कोई नया कॉलम ऐड करना है तो वो आप कैसे ऐड करोगे। देखिए, जब भी आप इनर सेक्शन को ड्रैग एंड ड्रॉप करते हो तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे दो कॉलम्स ही आते हैं। अब एक और कॉलम अगर ऐड करना है तो आप क्या करो, कॉलम वाली सेटिंग के आई मीन कॉलम वाले आइकन के ऊपर राइट क्लिक करो और यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको ऐड न्यू कॉलम, इस पर आप क्लिक कर दो। अब देखो तीन कॉलम्स आ गए, वन टू एंड थ्री, ठीक है। तो इस तरह से आप जितने चाहो उतने कॉलम्स को यहाँ पे ऐड कर सकते हो। अब हम चलते हैं अपनी वेबसाइट के ऊपर। सबसे पहले यहाँ पे कुछ हेडिंग लिखी हुई है, इसे हम यहाँ से कॉपी करेंगे। So let's copy it from here. Okay, इसके बाद यहाँ पे हेडिंग को ड्रैग एंड ड्रॉप करना है तो कोई इशू नहीं है, हमने ऑलरेडी ये हेडिंग बना रखी है, जस्ट डुप्लीकेट इट। इसके बाद ड्रैग कर दो लाइक दिस, ठीक है। अब यहाँ पे हेडिंग को आपको चेंज करना आता ही है, हम कैसे करेंगे, एग्जिस्टिंग हेडिंग को यहाँ से डिलीट करेंगे and then we have to paste the new one. अब एक नई चीज़ और यहाँ पे पूरा का पूरा टेक्स्ट स्मॉल लेटर्स में है, है ना। अगर आपको सारे टेक्स्ट को एक क्लिक पे full I mean capital letters में कन्वर्ट करना है तो आप कैसे करोगे, कोई इशू नहीं है। इस हेडिंग की सेटिंग में जाओ, आई मीन स्टाइल में जाओ और स्टाइल में टाइपोग्राफी के अंदर आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा ट्रांसफॉर्म। राइट नाउ डिफ़ॉल्ट है, इसे आप कर दो अपर केस। जैसे आप अपर केस करोगे देखो सारे लेटर अपर केस में हो गए, है ना। तो एलिमेंटर वाकई कमाल की चीज़ है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट चीज़ क्या है हमारे पास, डोमेन नेम रजिस्ट्रेशन। इसे भी आप यहाँ से कॉपी कर लो, just duplicate, I mean sorry copy, और डुप्लीकेट तो हमें यहाँ पे करना है। ओके, सो इस वाली हेडिंग को यहाँ से हम डुप्लीकेट करेंगे, then drop it over here, और इसके बाद जो भी टेक्स्ट लिखा है इसे हम यहाँ से चेंज कर देते हैं एंड देन फॉन्ट साइज हम यहाँ से इसको रिड्यूस करेंगे, ठीक है। इस तरह से आप कर सकते हो। इसका भी फॉन्ट आप थोड़ा छोटा कर दो, टाइपोग्राफी में गए और यहाँ पे इसका फॉन्ट हमने छोटा कर दिया। नेक्स्ट हमारे पास कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है, आप यहाँ से पहले इसे कॉपी कर लो। अभी मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि सारे कॉलम्स का आपको एज इट इज़ एक एक करके नहीं बनाने हैं, हम पूरे के पूरे कॉलम को भी डुप्लीकेट करने वाले हैं, ठीक है। कैसे करेंगे मैं भी आपको दिखाता हूँ। सो अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, नेक्स्ट वाला जो टेक्स्ट है इसे आप डुप्लीकेट करो, इसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो फर्स्ट वाले कॉलम में। चलो यहाँ पे पुट कर देते हैं, देन डोमेन रजिस्ट्रेशन को ऊपर रख देंगे और इस टेक्स्ट को हम यहाँ से पूरा का पूरा चेंज कर देते हैं लाइक दिस। देखिए टेक्स्ट भी यहाँ पे चेंज हो गया। प्रीव्यू जनरेट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है तो घबराने वाली बात बिल्कुल नहीं है। अब नेक्स्ट चीज़ यहाँ पे क्या है, आप देखो ये कुछ बैकग्राउंड में ग्रेडियंट टाइप का बैकग्राउंड है जहाँ पे you know थोड़ा सा ग्रीनिश और वाइट कलर का मिक्सचर है और यहाँ पे छोटी सी एक इमेज दिख रही है बॉटम राइट कॉर्नर में। तो पहले तो आप इस इमेज को न्यू टैब में ओपन करो और यहाँ से हम इस इमेज को डाउनलोड कर लेते हैं। सो लेट्स सेव इट. सबसे पहले सेव करने वाला काम करेंगे। अब इसके बाद इस पर्टिकुलर कॉलम के बैकग्राउंड कलर को ग्रेडियंट में सेट करना है, ठीक है। तो कलर कोड हम निकाल लेते हैं, कलर कोड कौन सा है। सो, यहाँ पे हमने कलर पिकर का यूज़ किया और ये है कलर कोड लाइट ग्रीन। अब इस कॉलम के बैकग्राउंड कलर को हमें सेट करना है, तो अब इस कॉलम की सेटिंग में जाओगे, स्टाइल में चलो और स्टाइल में आपको बैकग्राउंड में ये मिल जाएगा ग्रेडियंट। आप यहाँ पहला कलर सेट कर दो ग्रीन वाला, तो हमने यहाँ पेस्ट कर दिया ग्रीन वाले कलर के कोड को, आ गया। सेकंड वाला कलर वाइट है, तो आप इसे सिंपली वाइट कर दो और इसके बाद हम यहाँ से इसका एंगल चेंज कर देंगे, ठीक है। एंगल कुछ इस टाइप से है, ओके। अब नेक्स्ट चीज़ हमारे पास क्या है, इन लो बेसिकली मैंने अपनी वेबसाइट में क्या किया हुआ है, बैकएंड में एक इमेज को भी सेट किया है। तो इमेज कैसे सेट होगी बैकग्राउंड में, देखिए इमेज सेट करने का भी अच्छा तरीका है। आप यहाँ पे जाओ बैकग्राउंड टाइप में, क्लासिक में, और यहाँ से इमेज को अपलोड कर दो। तो ये हमने सॉरी आपको थोड़ा सा नॉइज़ आया होगा, एक्चुअल में बगल वाले में भी you know किसी ने काम किया है, थोड़ा बहुत कंस्ट्रक्शन चल रहा है, तो थोड़ी नॉइज़ हो जाती है, सो प्लीज़ <laughs> उसको थोड़ा सा बियर कीजिएगा। ओके, सो हमने यहाँ से उस इमेज को अपलोड कर लिया अपनी वेबसाइट में। Now we have to click on insert media. अब ये बैकग्राउंड में इमेज आ जाएगी, थोड़ी देर में यहाँ पे प्रीव्यू जनरेट हो जाएगा। देखिए आ गई इमेज। अब पोजीशन पहले आप यहाँ पे सेट करो। पोजीशन आपको करना है बॉटम राइट, ठीक है, यानी बॉटम में जाएगी, नीचे जाएगी और राइट कॉर्नर में जाएगी। दूसरी हमारे पास क्या चीज़ है यहाँ पे, अटैचमेंट वगैरह कुछ नहीं करेंगे। साइज़ है, साइज़ भी आप छोड़ दो फिलहाल तो एज इट इज़. रिपीट कर दो, नो रिपीट, ठीक है। अब साइज़ में आप डिफ़ॉल्ट में आओ और यहाँ पे सेलेक्ट करो कस्टम, ठीक है। कस्टम का मतलब क्या है, आप इस इमेज का कितना बड़ा साइज़ दिखाना चाहते हो। तो यहाँ पे देखिए हंड्रेड परसेंट है, इसको आप कम करते चले जाओ। जैसे जैसे कम करते जाओगे ये बॉटम राइट कॉर्नर में इमेज अपने आप छोटी होती जाती है, यानी थर्टी परसेंट इमेज दिखाई देगी इस तरह से, ठीक है। है ना ईजी, बहुत ईजी होता है। अब नेक्स्ट काम हमारे पास क्या है, इस पर्टिकुलर कॉलम में जो कुछ भी कंटेंट हमने पुट किया है वो इस कॉलम की बॉर्डर से यानी टॉप से लेफ्ट से एकदम स्टिक हो गया है। तो अब स्पेस ऐड करना है। स्पेस ऐड करने के लिए क्या लॉजिक है, पैडिंग को इंक्रीज कीजिए। तो इस कॉलम की सेटिंग में चलो, एडवांस्ड में जाओ और सारी पैडिंग इंक्रीज कर देते हैं चारों की चारों, ताकि थोड़ा बहुत टेक्स्ट सेंटर में आएगा। देखिए आ गया। तो मैंने टॉप, राइट, बॉटम और लेफ्ट की पैडिंग 25 कर दी है। इतना काम कर लिया, ठीक है। थोड़ी सी मेहनत लगी इसमें, बट कोई इशू नहीं है। अब आप क्या कर सकते हो, सबसे कमाल की चीज़ यहाँ पे ये है, एक कॉलम हमने परफेक्ट बना लिया। अब इस कॉलम को डुप्लीकेट कर देंगे। तो आप क्या करो, इस कॉलम की सेटिंग आइकन पर राइट क्लिक करो और डुप्लीकेट कर दो। सेम कॉलम डुप्लीकेट हो गया। अब जैसे डुप्लीकेट होगा तो नेक्स्ट कॉलम को यहाँ से डिलीट कर दो, जो एम्प्टी कॉलम है उसे डिलीट कर दो, आ गया। इसके बाद फिर से इस कॉलम को डुप्लीकेट करो तीन कॉलम्स हो गए, जो एक्स्ट्रा कॉलम था ब्लैंक वाला उसे डिलीट कर दो। तो तीन कॉलम हमने यहाँ पे ऑलमोस्ट ऐसे बना लिए। अब हर एक कॉलम की सेटिंग में जाके आप उसकी you know content वगैरह को चेंज कर लेना। फिलहाल मैं यहाँ पे चेंज नहीं करूँगा, otherwise it will take a lot of time. तो यहाँ पे बेसिकली बीच वाले कॉलम की बस मैं दिखा देता हूँ क्या करना है हमें यहाँ पे। तो यहाँ सबसे पहले हम इंस्पेक्ट करेंगे, इसका कलर कोड निकाल लेते हैं। ओके, कलर पिकर ले लिया, एक कलर कोड हमारे पास ये वाला है। तो सेंटर वाले कॉलम में चलो, ठीक है, इसमें स्टाइल में जाते हैं, स्टाइल में ग्रेडियंट में हम जाएंगे और यहाँ पे पहला कलर जो है वो हमने पेस्ट कर दिया कुछ ऐसा। और सेकंड वाला कलर कौन सा है, light green. Okay, so second वाला कलर हम यहाँ पे ले लेंगे लाइट ग्रीन, ठीक है। एंगल आप चाहो तो अपना चेंज कर सकते हो, अपने हिसाब से आप यहाँ पे चेंज करो, कोई इशू नहीं है, <coughs> जैसा आपको बेटर लगेगा। बैकग्राउंड में इमेज अगर आपको सेट करनी है तो आप यहाँ पे जाइए, ये लेडी वाली इमेज है, इसको एक बार सेट कर लेते हैं। चलिए मैं इसे सेव करूँगा पहले इमेज को, ये इमेज है, सेव इमेजेस कर लेते हैं। तो ये पर्टिकुलर तीन कॉलम्स मैं आपको क्रिएट करके दिखा देता हूँ, उसके बाद आपको खुद प्रैक्टिस करनी है कि नेक्स्ट कॉलम कैसे बनेगा, ठीक है। सो ये लेडी की इमेज है, हमने इसे अपलोड कर लिया। Okay, after that insert media, और यहाँ पे बॉटम राइट नहीं करेंगे हम इसे, बेसिकली हम इसकी जो पोजीशन है वो करेंगे सॉरी सेंटर राइट करना होगा, क्योंकि ये इमेज सेंटर में भी रहे राइट में भी रहे। और जो साइज़ है आप इसको रखो कवर, ताकि ये पूरा का पूरा साइज़ इस तरह से दिखाई देगा, ठीक है। इसके बाद अगर आप ग्रेडियंट में देखिए जाओगे, कॉलम के सेटिंग में चलते हैं फिर से, ग्रेडियंट में ये इमेज इस टाइप से दिखाई देती है, ठीक, कोई इशू नहीं है। इसके बाद आप चाहो तो इसकी पैडिंग वगैरह और इंक्रीज़ कर लेना, मैं फ़िलहाल तो इंक्रीज़ नहीं कर रहा हूँ। तो इस तरह से आप देखिए इस टाइप के सेक्शन को भी क्रिएट कर सकते हो। बाकी आपको मालूम ही है टेक्स्ट कैसे क्रिएट होगा, ये तो बहुत सिंपल है। आप सिंपल एक सेक्शन ले लेना, उसमें ये सारी हेडिंग्स वगैरह राइट कर देना, ठीक है। अब नेक्स्ट सेक्शन हम बनाते हैं कुछ इस टाइप का। एक बार मैं अपने इस होम पेज को रिफ्रेश कर लेता हूँ। ये होता है काउंटर, तो अब ये कैसे बनेगा, ठीक है, इसको भी बना करके देख लेते हैं। इसके बाद फिर हम स्टार्ट करेंगे अपना कस्टम हेडर, ठीक है। तो ये वाला सेक्शन कैसे क्रिएट करते हैं, बहुत सिंपल है। सबसे पहले लॉजिक समझो। हमने एक सेक्शन लिया हुआ है, मतलब बड़ा सेक्शन लिया है, उसके अंदर क्या किया है मैंने, पहले वाला जो कॉलम है उसको एज इट इज़ छोड़ दिया, सेकंड वाले कॉलम में एक इनर सेक्शन लिया। मैं आपको लॉजिक समझाता हूँ क्या किया है मैंने यहाँ पे। पहले मैंने एक सेक्शन ले लिया बड़ा वाला, ठीक है। बड़े वाले सेक्शन को लेकर के ऊपर वाले बॉटम और टॉप की मार्जिन कुछ इंक्रीज़ कर लेते हैं, क्योंकि हमें ऊपर जो फर्स्ट वाला कॉलम है उसके you know ऊपर की टॉप मार्जिन निगेटिव सेट करनी है, तो वो यहाँ एटलीस्ट यहाँ तक उठ करके आएगा। अब जब आप कोई भी आउटर सेक्शन लेते हो तो उसमें बेसिकली होता क्या है, एक कॉलम बाय डिफ़ॉल्ट होता है। देखिए आउटर आउटर सेक्शन में भी एक कॉलम बाय डिफ़ॉल्ट है। अब इसी के अंदर हम क्या करते हैं, you know आप इनर सेक्शन ले लेते हो। तो इस टाइम हम क्या करने वाले हैं, राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक नया कॉलम और ऐड करेंगे। तो दो कॉलम्स हो गए, आउटर सेक्शन में ही दो कॉलम बन गए, ठीक है। अब क्या करो, सेकंड वाले कॉलम को थोड़ा सा इस तरह से आप सेट कर दो ताकि सेकंड वाले कॉलम की जो विड्थ है वो इंक्रीज हो जाए, और बाकी फर्स्ट वाला कॉलम एज इट इज़ छोड़ देते हैं। अब ये वाला सेक्शन पहले बनाने की हम कोशिश करेंगे। कैसे बनेगा मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले समझो, इस कॉलम में बैकग्राउंड इमेज मैंने सेट की है, तो इस इमेज को पहले हम यहाँ सेव करेंगे। ओके, लेट्स सेव इट। इसके बाद इसके अंदर हम कंटेंट वगैरह जो भी है बाद में पुट करेंगे। तो पहला वाला जो कॉलम है इसकी आप सेटिंग में चलो, ये कॉलम का आइकन है, एडिट कॉलम पे जाते हैं, स्टाइल में जा करके बैकग्राउंड टाइप क्लासिक, और यहाँ से हम उस इमेज को पहले अपलोड करेंगे। So let's upload this image. ये मीडिया लाइब्रेरी में अपलोड ऑलमोस्ट हो ही चुकी है। ओके, इंसर्ट मीडिया करते हैं, बैकग्राउंड में आ जाएगी। अब नेक्स्ट आपको कुछ सेटिंग्स करनी होती हैं, जैसे कि पोजीशन यहाँ पे आप कर दो, कुछ भी सेंटर सेंटर रखो फिलहाल, और रिपीट में कर दो आप नो रिपीट, और साइज़ हमेशा रखो कवर, ताकि पूरी इमेज इस कॉलम के अंदर कवर्ड हो जाएगी। नेक्स्ट क्या होता है, किसी भी कॉलम में बाय डिफ़ॉल्ट कुछ मार्जिन्स वगैरह होती हैं, तो आप इस कॉलम की सेटिंग में चलो, देखो यहाँ देखो कॉलम की बॉर्डर ये है और यहाँ पे इमेज बैकग्राउंड ये है, तो यहाँ पे कुछ वाइट वाइट स्पेस सा आ रहा है, हर तरफ ये स्पेस सेम आएगा। तो इस स्पेस को आप कैसे हटाओगे, आप एडवांस्ड में चलो और यहाँ पर आप देखो पैडिंग है, पैडिंग कर दो ज़ीरो। कई बार ऐसा होता है कॉलम की सेटिंग में पैडिंग वगैरह एक्स्ट्रा होती है, ज़ीरो कर दिया, मार्जिन भी ज़ीरो कर दो आप, ठीक है, फिलहाल इतना कर लो, बाद में और समझेंगे इसको। अब नेक्स्ट चीज़ क्या है, ये कुछ हेडिंग वगैरह लिखी है, सेटिस्फाइड क्लाइंट्स लिखे हैं और ये सब चीज़ें बनी हुई हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। इस पूरी हेडिंग को हम यहाँ से डुप्लीकेट करेंगे, लेट्स डुप्लीकेट, फिर ड्रॉप कर दो। टेक्स्ट क्या लिखा हुआ है, हैप्पी एंड सेटिस्फाइड क्लाइंट्स, तो आप यहाँ टाइप करो हैप्पी एंड, इसे सेंटर कर दो। दूसरी वाली हेडिंग को डुप्लीकेट करते हैं, इसे हम यहाँ पे ड्रॉप कर देंगे। इसमें हम लिखेंगे सेटिस्फाइड क्लाइंट्स, ठीक है। अलाइनमेंट आप कर दो यहाँ पे सेंटर, इस टाइप से आ गया। अब नेक्स्ट चीज़ क्या है, ये नंबर है, फिर से एक बार रिफ्रेश करके दिखाता हूँ। जब स्क्रीन लोड होती है तो नंबर अपने आप बढ़ता है, तो ये नंबर आप कैसे, मतलब एनिमेटेड टाइप का नंबर आप कैसे दिखाओगे, बेसिकली इस एलिमेंट को हम कहते हैं काउंटर, ठीक है। तो एलिमेंटर प्रो में काउंटर आपको बाय डिफॉल्ट मिलता है। आप यहाँ पे चलो, लेफ्ट हैंड साइड पे सिक्स नाइन ग्रेड आइकन्स पे क्लिक करेंगे, सर्च विजेट बॉक्स में आपको सर्च करना है काउंटर, ये आ गया काउंटर, इसे आप ड्रॉप कर दो पहले तो। अब मैं दिखाता हूँ काउंटर कैसे काम करता है। देखो जैसे आपने काउंटर पुट किया, अपने आप ये नंबर बाय डिफॉल्ट इंक्रीज होने लगे। अब इस काउंटर के सेटिंग में चलते हैं, हम खुद का नंबर सेट करेंगे और खुद का यहाँ पे टेक्स्ट भी सेट करेंगे। लेफ्ट हैंड साइड पे सेटिंग मिलेगी, कंटेंट के अंदर काउंटर, स्टार्टिंग नंबर ज़ीरो है, एंडिंग नंबर कितना होना चाहिए, तो अगर 4.7 आपको दिखाना है तो आप यहाँ सेट कर दो 4.7। देखिए 4.7 तक ही नंबर जाएगा। एंडिंग नंबर में आपको वो नंबर सेट करना होता है जो आप एक्चुअल में डिस्प्ले करवाना चाहते हो। इसके बाद फिर यहाँ पे नंबर प्रीफिक्स, नंबर सफिक्स, ये चीज़ क्या है, नंबर के पहले अगर आपको कोई स्पेसिफिक सिंबल वगैरह दिखाना है तो आप यहाँ पुट कर दो। जैसे मैं दिखा देता हूँ फॉर एग्जांपल डॉलर, देखिए डॉलर पहले आ जाएगा, बाकी बढ़ता जाएगा। अगर सफिक्स में आप कुछ ऐड करते हो प्लस, तो यानी नंबर के बाद में कोई ऐसा एलिमेंट होगा, ऐसा सिंबल होगा जो स्टैटिक रहेगा, बस नंबर इंक्रीज होगा, ठीक है। तो it's totally up to you, अगर आप चाहो तो इसको यूज़ करो, अदरवाइज आप एज इट इज़ इसको छोड़ सकते हो। इसके बाद एनिमेशन ड्यूरेशन छोड़ दो इसको एज इट इज़। अब यहाँ पे हम चलते हैं टाइटल में। देखिए कूल नंबर लिखा है ना, हम यहाँ पे कर सकते हैं इसको गूगल रेटिंग्स, ठीक है, है ना कितना सिंपल। अब आप चाहो तो इस नंबर के कलर को अगर आपको चेंज करना है तो स्टाइल में चलो। हमेशा मैंने आपको बताया है स्टाइलिंग वगैरह करने के लिए हमेशा स्टाइल टैब पे जाना होता है। टेक्स्ट कलर में यहाँ से आप इसको डार्क ब्लू वगैरह कर सकते हो। और गूगल रेटिंग है बेसिकली एक टाइटल कहलाता है, तो यहाँ के टाइटल की सेटिंग आपको इधर मिल जाएगी। टाइटल में चलो और यहाँ से आप इसको कर सकते हो डार्क ब्लैक, ठीक है। इसके बाद यहाँ हमने कुछ स्टार्स वगैरह लगाए हैं, तो ये स्टार क्या कहलाते हैं, अब यहाँ पे इसका भी आपको विजेट मिल जाएगा। तो आप देखो यहाँ पे क्या करोगे, एस टी ए आर लिखो, स्टार रेटिंग अपने आप आ जाएगी। आप इसे ड्रॉप कर दो यहाँ पर, ठीक है। ये मैंने ड्रॉप किया, फिलहाल अभी स्टार दिख नहीं रहा है, कोई इशू नहीं है। अलाइनमेंट कर दो सेंटर ताकि बीच में दिखाई देगा। इसके बाद आप रेटिंग यहाँ पे दे सकते हो, भाई रेटिंग स्केल क्या होना चाहिए, ज़ीरो से पाँच में रेटिंग होनी चाहिए, दस तक जाना है, हम पाँच तक फ़िलहाल रखते हैं। रेटिंग आप यहाँ पे सेट कर दो, जैसे फोर पॉइंट सेवन सेट किया तो फोर पॉइंट सेवन के हिसाब से लास्ट वाला स्टार थोड़ा सा कट जाएगा, ठीक है। अब स्टाइल में चलते हैं और स्टार के साइज़ को थोड़ा इंक्रीज़ करेंगे इस टाइप से, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ क्या है, इस वाले कॉलम के अंदर आप देखोगे कंटेंट फिर से ऊपर नीचे चिपक गया, तो इस कॉलम की सेटिंग में जाओ, एडवांस्ड में, और टॉप और बॉटम की पैडिंग को इंक्रीज कर दो लाइक दिस, 25 कर दी, बॉटम की पैडिंग को भी 25 कर देते हैं, इस टाइप से आ गया ये, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ क्या है हमारे पास, पूरे सेक्शन का बैकग्राउंड कलर कुछ इस टाइप का है, तो कोई इशू नहीं है। हम यहाँ सबसे पहले कलर कोड निकालेंगे। आई होप आपको इतना एटलीस्ट समझ में आ रहा होगा, ठीक है। कोई भी क्वेरी या क्वेश्चन होगा आप चैट बॉक्स में लिख देना या डायरेक्टली मुझे कॉल कर लेना nine triple five two four eight five double four. Chat box में नंबर मैं आपको दे दूंगा, आप मुझे व्हाट्सएप भी कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ से हमने इसका कलर कोड ले लिया। अब इस सेक्शन का ही हमें बैकग्राउंड कलर सेट करना है, तो अब स्टाइल में चलो, ग्रेडियंट में जा करके यहाँ पे फर्स्ट कलर आप पेस्ट कर दो इस टाइप से, ठीक है। सेकंड कलर हम यहाँ से ले लेंगे। सेकंड कलर कौन सा वाला है, डार्क ब्लू है, डार्क ब्लू ले लिया हमने यहाँ से, और सेकंड कलर में पेस्ट कर देते हैं डार्क ब्लू, ठीक है। इतना हमने किया। इसके बाद आप क्या करो, इस सेक्शन में लेआउट में चलो और बॉक्स बेसिकली इसका लेआउट है, यानी फुल विद नहीं होगा ये, तो इसके अंदर जो कुछ भी कंटेंट आप रखोगे वो बॉक्स्ड लेआउट में दिखाई देगा, मतलब फुल ब्राउजर की विद को ऑक्यूपाई नहीं करेगा। तो आप विद की यहाँ से चाहो तो कंटेंट की you know with भी यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। तो फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे सेट कर लेते हैं जस्ट लाइक 978। तो देखो सेक्शन तो यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक कंप्लीट होता है, बट इसके अंदर जो भी इनर सेक्शन या कॉलम्स होंगे उनकी विड्थ सेट हो जाएगी 978 पिक्सल तक, मतलब ब्राउजर के हिसाब से 978 पिक्सल यहाँ से लेके यहाँ तक ही होता है बस, ठीक है। तो जो भी कंटेंट आप पुट करोगे वो यहाँ से लेके यहाँ तक दिखाई देगा, इससे आगे नहीं दिखाई देगा, ठीक।
अब इस वाले कॉलम को क्या करना है, हमें ऊपर दिखाना है। तो जैसा मैंने आपको पहले भी समझाया है, पहले तो कॉलम की सेटिंग में चलो, एडवांस्ड में जाओ, लिंक वैल्यू टुगेदर वाले आइकन को अनचेक करो और टॉप मार्जिन को निगेटिव में सेट कर दो। आप जैसे निगेटिव में सेट करोगे देखिए सेक्शन ऊपर मूव हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे मैंने कुछ थ्री डी टाइप का बॉक्स शेडो भी यूज़ किया है, है ना। देखो बॉक्स शेडो है ये, तो कोई इशू नहीं है। बॉर्डर रेडियस और बॉक्स शेडो दोनों में इस कॉलम पे अप्लाई करेंगे। तो स्टाइल में चलते हैं हम। स्टाइल में आपको मिलेगा बॉर्डर, तो यहाँ से बॉर्डर रेडियस आप पहले सेट करो ताकि कॉर्नर्स थोड़े से करली हो जाएंगे, और बॉक्स शेडो आप इस एलिमेंट से सेट कर सकते हो। बॉक्स शेडो भी आ गई। अब सेकंड वाले कॉलम में मैंने कुछ इस टाइप का सेक्शन क्रिएट किया है। ये कैसे किया होगा, कोई इशू नहीं है। सेकंड वाले कॉलम में मैंने लिया है इनर सेक्शन। मेरा लॉजिक यही काम करता है। यहाँ पे फिर से एक और न्यू कॉलम लेते हैं। अब ये हेडिंग वाला तो आप कर लेना, हेडिंग लिख लोगे आप। मैं ये वाली चीज़ आपको दिखाता हूँ कैसे किया है। 1250 कंप्लीटेड प्रोजेक्ट्स। तो क्या करेंगे हम, पहले वाले में चलते हैं और यहाँ पे काउंटर को ही डुप्लीकेट करेंगे। ये काउंटर ऑलरेडी हमने लिया है ना, इसे डुप्लीकेट कर लो और ड्रैग कर दो इस वाले कॉलम के अंदर। ठीक है, अब यहाँ पे फिर से वैल्यूज़ वगैरह चेंज कर लेते हैं पहले। तो वैल्यू जा रही है 1250 और सफिक्स में लगा देंगे प्लस, यानी 1250 कंप्लीटेड प्रोजेक्ट्स हो गया इतना। अब स्टाइल में चल के आप क्या करो, पहले तो इसका कलर चेंज करो, वाइट करो ताकि प्रॉपर तरीके से विजिबल होगा। टाइटल के कलर को भी आप वाइट कर दो, ठीक है, विजिबल होगा। अब क्या करते हैं हम, जो टेक्स्ट है, आई I mean जो नंबर है, इसकी टाइपोग्राफी में चलते हैं और यहाँ पे साइज़ थोड़ा छोटा करेंगे इसका, क्योंकि साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा आ रहा है, इतना काफ़ी है। इसी तरह से टाइटल के साइज़ को भी आप थोड़ा छोटा कर दो, टाइटल भी काफ़ी बड़ा है, ठीक है। इस तरह ऐसे कर लिया हमने। अब नेक्स्ट देखो, इस कॉलम में बॉर्डर सेट है चारों तरफ वाइट कलर का, तो हम क्या करेंगे, इस वाले कॉलम में चलते हैं, स्टाइल में चलो, जहाँ से बॉर्डर सेट होती है वहीं से बॉर्डर सेट होगी। बॉर्डर टाइप पहले आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना होता है सॉलिड। इसके बाद बॉर्डर की विड्थ, मतलब बॉर्डर की जो लाइन है वो कितनी चौड़ी होगी, तो चारों लाइन हम सेट कर देंगे वन पिक्सल की। उसके बाद बॉर्डर का कलर क्या होगा, तो यहाँ पे कलर का ऑप्शन है, आप इसे कर दो वाइट। इतना हो गया। अब नेक्स्ट चीज़ क्या करनी है, इस कॉलम के अंदर की इनर पैडिंग थोड़ी सी इंक्रीज़ कर दो, तो सारी पैडिंग हम कर देते हैं दस तक, ठीक है। एक सेक्शन हमने रेडी कर लिया, आई I mean mean, एक कॉलम रेडी कर लिया। अब जैसा मैंने आपको लॉजिक बताया था, डुप्लीकेट करते चले जाओ ताकि तीन कॉलम बनेंगे और बाकी एम्प्टी वाले कॉलम्स को डिलीट कर दो। तो हमने एम्प्टी वाले कॉलम को डिलीट कर दिया। अब नेक्स्ट चीज़ आप यहाँ देखोगे सारे कॉलम आपस में चिपक गए। चिपक गए तो लॉजिक क्या काम कर सकता है, पहले वाले कॉलम में राइट हैंड साइड पे कुछ मार्जिन सेट कर दो, निगेटिव में नहीं करना है, पॉजिटिव में करना है, ताकि एक्स्ट्रा वाइट स्पेस आएगा। तो पहले वाले कॉलम की सेटिंग में गए, एडवांस्ड में, और यहाँ पर राइट में हमने कुछ पाँच पिक्सल की मार्जिन सेट की, देखिए गैप आ गया। अब सेकंड वाले कॉलम में चलते हैं और इसमें क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड पे थोड़ी सी मार्जिन और बढ़ा देंगे। तो सेकंड वाले कॉलम में लेफ्ट पे फाइव बढ़ा दी, देखिए गैप आ गया। इसी तरह से सेकंड वाले कॉलम में राइट में भी थोड़ी सी बढ़ा दो ताकि राइट हैंड साइड थोड़ा सा गैप आएगा और लास्ट वाले कॉलम में लेफ्ट हैंड साइड पे हम थोड़ी सी मार्जिन इंक्रीज करेंगे। सो लेट्स इंक्रीज इट. आ गया ये। इसके बाद मैं फ़िलहाल इसको क्या करता हूँ, वर्टिकली अलाइन मिडिल कर देता हूँ ताकि ये बीच में आ जाएगा। Then we have to update this page. Okay, page update हो गया। Now we can refresh our home page. तो देखिए लॉजिक कितना ईजी है, कितने आराम से आप किसी भी तरह से काम कर सकते हो। ये भी सेक्शन देखिए हमने क्रिएट कर लिया और सेम सेक्शन हमने ये भी बना लिया है, है ना। बहुत ईजी है WordPress में काम करना। एलिमेंटर की हेल्प से आप ऑलमोस्ट कैसी भी डिज़ाइनिंग बहुत ईजिली कर सकते हो, ठीक है। नाउ अब हम स्टार्ट करते हैं कस्टम हेडर। कस्टम हेडर कैसे बनेगा, बहुत सिंपल तरीका होता है। सबसे पहले आपको अपनी WordPress वेबसाइट का बैकएंड ओपन करना होगा। So let's open the backend. Sorry about that. Okay, अब यहाँ पर आपको टेम्पलेट्स में जाना होता है और then you have to click on theme builder. तो ये एक ऐसा ऑप्शन है जहाँ से आप कस्टम हेडर क्रिएट करोगे। अब यहाँ पे आप टॉप पे क्लिक करो ऐड न्यू और चूज टेम्पलेट। सो इस ड्रॉप डाउन में से हमें सेलेक्ट करना होता है हेडर, क्योंकि हम हेडर बनाने वाले हैं। इस बॉक्स में आप कुछ भी नाम दे सकते हो, like my custom header. Then create template पे क्लिक करेंगे, फिर से एलिमेंटर की स्क्रीन लोड हो जाएगी, सेम जैसे कि होम पेज पे लोड हुई थी। वहीं आप सेक्शंस लोगे, एलिमेंट्स लोगे और बहुत ईजिली आप बना सकते हो। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे करते हैं। जब तक ये लोड हो रहा है हम यहाँ से लोगो सेव कर लेते हैं। ये है लोगो, इसे हमने सेव इमेज किया और वी कैन सेव इट, ठीक है। इस वाले पॉपअप को आप बंद कर देना। देखिए सेम एलिमेंटर की स्क्रीन आ गई। सबसे पहले आप ले लो एक सेक्शन, तो हमने ये ले लिया एक सेक्शन, पूरा सेक्शन आ गया। अब यहाँ पे देखो टॉप वाला जो है ये भी एक सेक्शन है जिसमें हमने कुछ एक आइकन के साथ कुछ टेक्स्ट लिया है, फिर आइकन के साथ कुछ टेक्स्ट है और यहाँ पे सोशल मीडिया आइकन्स लिए हैं, प्लस बैकग्राउंड भी यहाँ पे सेट है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, बैकग्राउंड का कलर कोड निकालेंगे। राइट क्लिक किया, इंस्पेक्ट किया, देन यहाँ पे हमारे पास कलर पिकर है, ये वाला कलर कोड कॉपी हो गया। अब हम चलते हैं इसमें, पहले तो आउटर सेक्शन के स्टाइल में जाके बैकग्राउंड में आपको ग्रेडियंट में जाना है और पहला कलर आप यहाँ पे पेस्ट कर दोगे ब्लू वाला, ठीक है। अब सेकंड कलर हम यहाँ से फिर से कॉपी करेंगे, ये है ग्रीन, इसे भी डुप्लीकेट सॉरी कॉपी किया और रेड वाले की जगह हम पेस्ट करेंगे ग्रीन कलर। इतना आ गया। इसके बाद आप चाहो तो इसका एंगल वगैरह चेंज कर लो, that's completely up to you. अब इस आउटर सेक्शन के अंदर आप ले लो एक इनर सेक्शन। अब यहाँ पे लॉजिक समझो, टोटल कितने कॉलम्स होंगे इनर सेक्शन में, एक ये वाला है एक कॉलम, दूसरा कॉलम ये होगा, तीसरे कॉलम में सारे सोशल मीडिया आइकन्स आ गए, तो यानी तीन कॉलम लेने होंगे। तो कोई इशू नहीं है, एक कॉलम और ऐड कर लेते हैं, तीन कॉलम हो गए। सबसे पहले सोशल मीडिया आइकन डिस्प्ले करवाना है तो आप इस इनर कॉलम के लास्ट वाले कॉलम के अंदर प्लस पे क्लिक करो। अब सर्च विजेट में आपको सर्च करना है सोशल, ये आ गया सोशल आइकन्स, ड्रॉप कर दो इसके अंदर। सोशल मीडिया आइकन देखिए यहाँ पे डिस्प्ले होने लग जाएंगे बहुत जल्दी।
आगे जैसे ही यहाँ पे डिस्प्ले होंगे, लेफ्ट हैंड साइड पे सेटिंग ओपन होती है, Facebook, Twitter, YouTube. अब Facebook वाले टैब पे क्लिक करो, ये एक्सपैंड हो जाएगा। अगर आप आइकन चेंज करना चाहते हो, आइकन लाइब्रेरी में जाओ, फिलहाल यहाँ हम नहीं जा रहे हैं, और इस वाले बॉक्स में आप अपने Facebook पेज का लिंक डाल दो। जैसे मेरे Facebook पेज का लिंक है H T T P S colon slash slash web Guru Saddam, ठीक है, इस टाइप से डाल सकते हो। इसी तरह Twitter का लिंक यहाँ पे डाल देना, then you can provide the YouTube link as well. अगर आप कोई नया लिंक सेट करना चाहते हो तो नया लिंक कैसे सेट होता है, ऐड आइटम पे आप क्लिक करो और यहाँ पे जैसे ही ऐड आइटम पे क्लिक करोगे बाय डिफॉल्ट WordPress का टैब आ जाएगा। तो यहाँ आइकन लाइब्रेरी में जाओ और यहाँ पे आप कोई भी आइकन सर्च कर सकते हो, जैसे स्काइप फॉर एग्जांपल, तो ये स्काइप का देखिए आ गया, या फिर हम ले लेते हैं यहाँ पे Instagram, Instagram ये आ गया, इंसर्ट कर दो तो Instagram का आइकन देखिए यहाँ पे डिस्प्ले होने लग जाता है। लिंक आप इसमें प्रोवाइड कर देना। अब नेक्स्ट चीज़ क्या है, अलाइनमेंट। तो यहाँ पे अलाइनमेंट कर दो राइट, ताकि अपने कॉलम में राइट हैंड साइड पे ये शिफ्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट चीज़ स्टाइल में चलते हैं और इसका साइज़ हम छोटा करेंगे। तो साइज़ आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो, जितना छोटा जितना बड़ा आप चाहो उतना यहाँ पे कर सकते हो, बहुत ईजी है ये। इसके बाद नेक्स्ट चीज़ क्या है, ये सतना एमपी इंडिया, ये मेरा बेसिकली लोकेशन है और आइकन के साथ में लगा हुआ है। तो ये कौन सा विजेट है, इसे हम कहते हैं आइकन लिस्ट। ये भी आपके एलिमेंटर में अवेलेबल है। ग्रिड आइकन पे क्लिक करो और यहाँ पे सर्च करो आइकन लिस्ट, ये आ गया आइकन लिस्ट, इसे भी ड्रॉप कर दो। ड्रॉप कर दिया, तीन आइकन लिस्ट बाय डिफॉल्ट आ जाती हैं। लेफ्ट हैंड साइड पे सेटिंग ओपन हो गई, दो को तो आप यहाँ से डिलीट कर दो पहले, ठीक है। अब पहली वाली को एक्सपेंड करो, जैसे क्लिक करोगे एक्सपेंड हो जाएगी। यहाँ पर आप अपना एड्रेस डाल दो, जैसे सतना एमपी इंडिया, ठीक है। आइकन आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, तो मैं यहाँ फिलहाल सेलेक्ट करूँगा मैप पिन, मैप ले लेते हैं बस, ये वाला आइकन है, बेटर है। इंसर्ट कर लिया, देखिए आइकन भी आ जाएगा, फिलहाल ब्लू है, कोई इशू नहीं है। आप चाहो तो यहाँ पे लिंक वगैरह भी प्रोवाइड कर सकते हो, फिलहाल मैं लिंक प्रोवाइड नहीं कर रहा हूँ। अब स्टाइल में चलते हैं, आइकन की सेटिंग में जाके पहले तो आइकन का कलर हम कर देंगे वाइट, ठीक है। दूसरी चीज़ आइकन का साइज़ आप यहाँ से थोड़ा सा इंक्रीज़ कर लो इस तरह से। अब चलते हैं टेक्स्ट में, टेक्स्ट में भी टेक्स्ट का कलर हम कर देंगे वाइट, ठीक है। और इसके बाद टेक्स्ट की आप चाहो तो साइज़ भी इंक्रीज़ कर सकते हो, but that's completely up to you. अगर एक सेक्शन कंप्लीट हो गया, मतलब एक कॉलम सही तरीके से बन चुका है, इसकी विद आप थोड़ी सी कम कर दो, बहुत ज़्यादा विद है, इतना बन गया तो अब कोई इशू नहीं है। आप क्या कर सकते हो, इस पूरे एलिमेंट को डुप्लीकेट करो और सेकंड वाले कॉलम में पुट कर दो लाइक दिस। अब सेकंड वाले कॉलम की सेटिंग में चलते हैं, सेम लॉजिक है, यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, ईमेल एड्रेस एंटर करोगे, है ना। तो सेकंड वाले कॉलम में हम एंटर करते हैं अपना email like saddam kassim at Hotmail dot com और यहाँ से आप आइकन सेलेक्ट कर लो एनवलप। ये ईमेल का आइकन है एनवलप, हमने यहाँ सेलेक्ट किया, देखिए ईमेल भी आ गया। और बाकी इस वाले कॉलम को आप थोड़ा छोटा कर दो। इतना कर लिया। अब इसके बाद आप देखो ऊपर और नीचे काफ़ी गैप है, बट मेरी वेबसाइट पे ऊपर और नीचे बहुत कम गैप है। तो गैप कैसे कम होता है? आउटर सेक्शन में बाय डिफ़ॉल्ट कुछ पैडिंग वगैरह सेट होती है, ये पैडिंग ही कहलाती है। तो आप एडवांस में चलो, आउटर सेक्शन में पैडिंग, सारी पैडिंग कर दो ज़ीरो, पहली चीज़ तो ये है, ठीक है। कुछ नहीं हुआ, कोई इशू नहीं है। अब सेकंड वाले में चलोगे आप, सेकंड वाला जो अंदर का इनर सेक्शन था, इसके लिए आउटर की मार्जिन हो सकती है। तो मार्जिन भी हो सकता है बाय डिफ़ॉल्ट कुछ सेट की गई हो, तो मार्जिन आप इसमें कर दो ज़ीरो, तब भी कुछ नहीं हुआ, कोई इशू नहीं है। अब एक चीज़ आपको और ध्यान देनी है, जो आउटर वाला सेक्शन होता है उसमें भी मैंने बताया था कुछ देर पहले, एक सिंगल डिफ़ॉल्ट कॉलम आता है। देखो आउटर वाला सेक्शन ये है, इसके कॉलम का आइकन ये बन के आ रहा है, इनर वाले का ये है, आउटर वाले का ये है। तो क्या कर सकते हो आप, आउटर वाले कॉलम की सेटिंग में जाओ पहले तो एडवांस में चलो और यहाँ पे नो डाउट सारी पैडिंग सेट होगी, इसको ज़ीरो कर दो। देखो सारी पैडिंग मैंने जैसे ज़ीरो सेट की, अपने आप पूरा का पूरा कंटेंट का एक्स्ट्रा स्पेस ऊपर नीचे का सब हट चुका है, ठीक है। तो हमने एज इट इज़ सेम ऐसा बना लिया। अब नेक्स्ट हमें इस टाइप का सेक्शन क्रिएट करना है। तो यहाँ पे भी आपको पहले लॉजिक समझना होगा। ये है लोगो जो कि एक कॉलम में है, फिर मेन्यू यहाँ पे आ जाएंगे और फिर ये दो बटन्स आ जाएंगे, मतलब चार कॉलम है। एक में ये आएगा, दूसरे में मेन्यू आएगा, तीसरे में थर्ड बटन एंड फोर्थ में फोर्थ बटन। ये कैसे क्रिएट होगा, ये भी बहुत सिंपल है। एक नया सेक्शन पहले ले लेते हैं, ये नया सेक्शन आ गया। इस सेक्शन के अंदर आप ले लो एक इनर सेक्शन, ये हमने ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया। चार कॉलम्स ले लो, तो एक कॉलम और ऐड करेंगे यहाँ पे और एक कॉलम और आ गया, ठीक है। पहले वाले कॉलम में लोगो दिखाना है तो आपने प्लस पे क्लिक किया, लोगो एक इमेज होती है तो आपने इमेज यहाँ से ड्रॉप कर दी, प्लेस होल्डर आ गया। लेफ्ट हैंड साइड पे जाओ, फटाफट उस लोगो वाली इमेज को अपलोड कर दो। सो लोगो ये है, इसे हमने यहाँ से अपलोड कर लिया। ओके, इंसर्ट किया, लोगो यहाँ पे आ गया। इसका अलाइनमेंट लेफ्ट कर दो और इमेज साइज़ को आप कर दो फुल, तो जितना बड़ा एग्जैक्ट लोगो होगा वो यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। अब इसके बाद नेक्स्ट चीज़ क्या है, मेन्यू आ रहे हैं। फिलहाल अभी तक हमने मेन्यू बनाए ही नहीं है अपनी वेबसाइट में, तो मेन्यू वाला सेक्शन हम बाद में बनाएंगे। फिलहाल बटन्स क्रिएट कर लेते हैं। तो इसमें चलो पहले यहाँ पे पुट करो आप बटन, ये है बटन, और इस बटन में लिख देंगे हम कॉन्टैक्ट अस, ठीक है। कॉन्टैक्ट अस पेज का लिंक हम बाद में इसमें डालेंगे, क्योंकि जब कॉन्टैक्ट पेज अभी तक बनाया ही नहीं है तो लिंक हम क्या लगाएंगे। जब कॉन्टैक्ट पेज बनाएंगे तो उसका लिंक इसमें लगा देंगे। इसी तरह से दूसरा बटन एक और ले लेते हैं हम, तो यहाँ पे एक बटन और ले लिया, इसमें पुट कर देंगे नंबर। तो आप यहाँ पे नंबर पुट कर दो, लाइक मेरा नंबर है Seven triple zero four five zero four eight one, ठीक है, ये भी मेरा नंबर है। इसका अलाइनमेंट आप कर दो राइट, ताकि ये राइट में शिफ्ट हो जाएगा। और सेकंड वाले बटन का अलाइनमेंट कर दो लेफ्ट, ताकि ये लेफ्ट में आएगा। देखो यहाँ भी मैंने ऐसे ही किया हुआ है, ये वाला बटन को राइट अलाइन किया है, इस वाले बटन को लेफ्ट अलाइन किया है, तभी आपस में क्लोज दिखाई दे रहे हैं एक दूसरे के, ठीक है। अब अगर आपको बटन के साथ में आइकन सेट करना है तो भी कोई इशू नहीं है। आप यहाँ पे देखो आइकन का ऑप्शन आ रहा है, ये अपलोड एसवीजी पे नहीं जाना है आपको, आइकन लाइब्रेरी में भी नहीं जाना है, नन यहाँ पे सेट किया, सॉरी आइकन लाइब्रेरी में ही जाएंगे। तो यहाँ पे आप जाओ और यहाँ पे सेट कर लो फ़ोन, ठीक है, ये आ गया फ़ोन, इंसर्ट किया, फ़ोन का आइकन देखिए बन के आ गया। इसी तरह से कॉन्टैक्ट वाले पे भी हम चलते हैं और यहाँ पे आ जाएगा अपलोड आइकन, आइकन लाइब्रेरी, यहाँ पे हम ले लेते हैं chat, for example chatting type का आइकन, तो ये भी इस तरह से आ गया। अब बटन का कलर हमें चेंज करना है, तो कलर कोड पहले पिक करो यहाँ से, ये ले लिया हमने। सेकंड वाले कलर में जाएंगे, स्टाइल में, बैकग्राउंड में चलते हैं और बैकग्राउंड में कलर क्या है यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं, ये वाला कलर है। इसके साथ ही साथ में बॉर्डर रेडियस भी कुछ सेट कर दो क्योंकि बटन सर्कुलर टाइप का है। अब नेक्स्ट वाले बटन की सेटिंग में चलेंगे, इसके बैकग्राउंड में चलते हैं और यहाँ पे कलर कोड कौन सा है, ये वाला। जब आप काम करने लग जाओगे तो आप फटाफट ये सब चीज़ें करने लगोगे, ठीक है। अभी आपको हो सकता है थोड़ा सा फास्ट लग रहा हो ये, बट बहुत सिंपल होता है। जैसे जैसे आप एक दो साइट्स बनाओगे आपका हाथ you know थोड़ा स्मूथ हो जाएगा वर्क करने में। आ गया ये। इसके बाद इन सबको आप कर दो वर्टिकल अलाइन, ताकि ये ऊपर नीचे ना दिखाई दें बट सेंटर में सबके सब दिखाई देंगे। तो हम इसे कर देते हैं मिडिल, लोगों को भी आप कर दो अपने कॉलम में मिडिल, ठीक है। इतना हमने कर लिया। फिर जैसा मैंने आपको बताया था, इस वाले सेक्शन के भी आउटर सेक्शन पे जाओ, सॉरी आउटर कॉलम पे जाओ, एडवांस में चलो और पैडिंग कर दो यहाँ से ज़ीरो, ताकि एक्स्ट्रा स्पेस सारा हट जाएगा। अब नेक्स्ट चीज़ आपको क्या करनी होती है, यहाँ पे एक चीज़ और देख लेते हैं। यहाँ मैंने फ़िलहाल कुछ बॉक्स शेडो नहीं सेट किया है, बट आप क्या करो, आउटर वाला जो सेक्शन है इसमें एक थोड़ा सा बॉक्स शेडो भी कर दो। स्टाइल में चलो और यहाँ पे बॉर्डर में जाके बॉक्स शेडो कर दो, ताकि थोड़ा नीचे थ्री डी टाइप का दिखाई देगा, ठीक है। बॉक्स शेडो हमने कर दिया। आ, इसमें कुछ सेटिंग्स और आपको मिल जाती हैं। वर्टिकल में हम क्या करते हैं, इसको कम करते हैं ज़्यादा, ठीक है, इतना कर लेते हैं। और कलर हम यहाँ से थोड़ा इसका चेंज कर लेंगे, तो थोड़ा सा ये थ्री डी टाइप का दिखाई देगा। आफ्टर दैट आपको पब्लिश पे क्लिक करना होता है। जब पब्लिश पे आप क्लिक करोगे तो सेव एंड क्लोज मत कर देना पहले, पहले आपको यहाँ पे ऐड कंडीशन लगानी होती है। आपने कस्टम हेडर बनाया है, मतलब खुद से हेडर बनाया है, तो ये हेडर कहाँ पे दिखना चाहिए, आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है इंक्लूड, और एंटायर साइट सेलेक्टेड रहना चाहिए ताकि साइट के हर एक पेज पे ये हेडर दिखाई देगा, ठीक है। इतना सेलेक्ट कर लिया, इसके बाद सेव एंड क्लोज पे क्लिक कर दो, बस आपका ये कस्टम हेडर पब्लिश होना स्टार्ट हो चुका है। अब हम अपने चलते हैं होम पेज के ऊपर, एक बार इसको रिफ्रेश करके मैं आपको दिखाता हूँ।
देखिए आ गया, यहाँ पे लोगो भी अपलोड हो जाएगा। एग्जैक्टली सेम हेडर बना दिया जो यहाँ पे बना हुआ है। मेन्यूज़ में भी आपको बनाना बताऊंगा कैसे बनाएंगे हम, फिलहाल सेम हेडर हमने इस तरह से बना लिया। तो कस्टम हेडर किस तरह से बनाते हैं, बहुत सिंपल है, सारा चीज़ सब कुछ बनी बनाई है। एलिमेंटर टेम्पलेट में जाते हैं और वहाँ से सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप की हेल्प से बस एक कंडीशन ही सेट करनी होती है कि एंटायर साइट पे ये कस्टम हेडर दिखाई देगा और आपका कस्टम हेडर बन जाता है। ठीक है, तो इस तरह से गाइज आप देखिए पूरे के पूरे होम पेज को रेडी कर सकते हो। बाकी मेरी वेबसाइट को आप फॉलो करके अपना you know inspiration ले सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो, और ये आपके लिए असाइनमेंट भी है जितने भी सेक्शंस मैंने यहाँ पे छोड़ दिए हैं। एनिमेशन वाला मैं कल बताऊंगा नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, अब नेक्स्ट काम क्या करते हैं, हम एक नया पेज बनाएंगे। तो चलो अपनी वेबसाइट के बैकएंड में चलते हैं। बैकएंड कैसे ओपन होगा, सिंपली इसको हटा दो यहाँ से, WordPress one dot site forward slash W P hyphen admin. अब एक नया पेज हम बनाएंगे, तो ऑल पेजेस में जाओ, ऐड न्यू पर क्लिक करो और यहाँ पे एक नया पेज हम क्रिएट करने वाले हैं। ओके, सो ये लोड होने में थोड़ा सा टाइम ले लेता है, but that's really not a problem. Okay, अब यहाँ पे टाइटल में आप दे दो कॉन्टैक्ट। ठीक है, कॉन्टैक्ट नाम का पेज हो गया। फिर राइट हैंड साइड पे जाएंगे, साइड बार को कर दो पहले नो साइड बार, ताकि कोई साइड बार नहीं आना चाहिए, और इसे आप कर दो full with stretched. After that बाकी कोई चीज़ हमें हाइड नहीं करनी है, सिंपली टाइटल और ब्रेड क्रम और फीचर्ड इमेज को हाइड करना होता है। देन पब्लिश पे आप क्लिक करो एंड देन पब्लिश। तो ब्लैंक कॉन्टैक्ट पेज हमने यहाँ पे पब्लिश कर दिया है। अब नेक्स्ट हम चलते हैं एडिट विद एलिमेंटर पे, ताकि एलिमेंटर की स्क्रीन यहाँ पे लोड हो जाएगी और फिर हम कॉन्टैक्ट पेज क्रिएट करना स्टार्ट करेंगे। तो इस सेक्शन में मैं आपको बताऊंगा कि हम गूगल मैप कैसे इंटीग्रेट करते हैं और कॉन्टैक्ट फॉर्म कैसे क्रिएट करेंगे। ठीक है, सो मेरी कंपनी की वेबसाइट पहले कॉन्टैक्ट पे चलते हैं और यहाँ पर देखते हैं कॉन्टैक्ट पेज कैसा बनाएं। तो ये वाला सेक्शन तो चलो आप बना ही लोगे, एक सेक्शन लेना, बैकग्राउंड इमेज सेट कर देना, उसमें बैकग्राउंड कलर सेट कर देना एज ए ग्रेडियंट, और हेडिंग ले लेना। ठीक है, ये सेक्शन भी आपसे बन ही जाएगा ऑलमोस्ट, बट मैं आपको दिखा देता हूँ बना करके। चलिए, सो यहाँ पे एलिमेंटर आ चुका है, इसको बंद करते हैं। ये है कॉन्टैक्ट पेज। सबसे पहले आप ले लो एक आउटर सेक्शन। ठीक है, <clears throat> मैं ये वाला सेक्शन पहले बनाने जा रहा हूँ। इसमें हमने आइकन लिया है, बेसिकली ये आइकन बॉक्स कहलाता है। ठीक है, <coughs> सॉरी, तो यहाँ पर एक इनर सेक्शन हम लेंगे, ये है इनर सेक्शन। इनर सेक्शन को तीन कॉलम्स पहले डिवाइड करो, तो एक कॉलम और ऐड कर लिया, तीन कॉलम्स हो गए। ठीक है, पहले वाले कॉलम में हम ऐड करेंगे आई सी ओ एन, तो ये आता है आइकन बॉक्स, मतलब आइकन के साथ टेक्स्ट अटैच्ड रहेगा बाय डिफ़ॉल्ट। ठीक है, इसे आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो, ऊपर आइकन आ गया। आइकन चेंज करना है तो आप चलो आइकन लाइब्रेरी में, और यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैप पिन ले लेते हैं, तो ये है मैप पिन आ गया ये। इसके बाद आप नेक्स्ट चीज़ हमारे पास क्या है, एड्रेस। तो चलो एड्रेस यहाँ पे चेंज करेंगे, दिस इज़ द हेडिंग, तो यहाँ पे लिखा है टाइटल एंड डिस्क्रिप्शन में दिस इज़ द हेडिंग, आप यहाँ पे कर दो एड्रेस। ठीक है, और यहाँ पे आप कुछ भी अपना एड्रेस वगैरह डाल देना, like one two three N G road बेसिकली एन जी गुड़गांव में है ही नहीं, एम जी रोड है, ठीक है। फिर एच आर हरियाणा हो गया और उसके बाद आप one double two double zero one, पता नहीं क्या पिन कोड वगैरह है, शायद यही है। इसके बाद नेक्स्ट चीज़ क्या करनी होती है, स्टाइल में चलो और यहाँ पे कलर वगैरह हम चेंज करेंगे, तो लेट्स मेक इट ब्लू, ठीक है। इस कलर कोड को यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। अब चलते हैं कंटेंट में। कंटेंट में आ गया टाइटल। टाइटल का कलर कैसा होना चाहिए, डार्क ब्लू कर दो ऐसे भी। और जो डिस्क्रिप्शन है इसका कलर क्या होगा, ब्लैक हो जाएगा, तो डार्क ब्लैक कर दिया, ठीक है। इसके बाद क्या करना होता है, इस पर्टिकुलर कॉलम की इंटरनल पैडिंग को इंक्रीज़ करो ताकि जो एक्स्ट्रा स्पेस है वो थोड़ा सा ऐड हो जाएगा। 25 कर दिया। अब इसी कॉलम में चलो फिर से स्टाइल पे चलो, थोड़ा बहुत थ्री डी इफेक्ट लगाएंगे जिसे हम कहते हैं border radius, sorry box shadow. तो बॉक्स शेडो पे जाओ, इसे इनेबल कर दो, ये थ्री डी टाइप का इफेक्ट आ गया। प्लस अब क्या करना है, इसी कॉलम को डुप्लीकेट कर दो। तो हमने क्या किया, डुप्लीकेट किया, फिर से डुप्लीकेट करते हैं, बाकी एम्प्टी कॉलम्स को यहाँ से डिलीट कर देंगे, है ना कितना सिंपल। अब इसके बाद कॉलम्स के बीच में गैप ऐड करना है, तो मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ क्या करते हैं। पहले वाले कॉलम में एडवांस में चलो और राइट में थोड़ी सी मार्जिन को ऐड कर दो, 5 पिक्सल या हम 10 कर लेते हैं इसमें, ठीक है। बीच वाले कॉलम में एडवांस में चलो और इसकी लेफ्ट मार्जिन को इंक्रीज़ करो 10, ठीक है, और राइट में भी आप कर दो 10। इसके बाद लास्ट वाले कॉलम में चलो और इसमें सिर्फ हमें लेफ्ट में करना होगा 10। तो इस टाइप से देखिए गैप आ गया। प्लस ऊपर जो you know थोड़ी बहुत हम मार्जिन ऐड कर देते हैं, तो यहाँ पे आप टॉप पे थोड़ी मार्जिन ऐड कर दो इस सेक्शन में ताकि थ्री डी इफेक्ट प्रॉपर तरीके से दिखाई देगा, ठीक है। इस टाइप से हमने सेक्शन बना लिया। अब बीच वाले को फॉर एग्जांपल अगर आपको कॉलिंग नंबर वगैरह लगाना है तो यहाँ फ़ोन कर लो, ये हमने फ़ोन सेट कर दिया। हेडिंग में लिख लेते हैं फ़ोन, यहाँ पे आप नंबर डाल दो और लास्ट वाले में हम कर लेते हैं फॉर एग्जांपल ईमेल, ठीक है, ई एन वी, तो ईमेल के लिए ये आ गया एनवलप, यहाँ पे आप लिखो E M A I L और यहाँ पर like Saddam Kassim at the rate Hotmail dot com, ठीक है। इस तरह से क्रिएट कर लिया। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ जो मुझे आपको बतानी है वो है गूगल मैप्स और कॉन्टैक्ट फॉर्म। तो पहले कॉन्टैक्ट फॉर्म क्रिएट करते हैं। कॉन्टैक्ट फॉर्म के लिए सबसे पहले आपको प्लस पे क्लिक करना होता है, सेक्शन ले लो एक, टॉप एंड बॉटम मार्जिन में फॉर एग्जांपल 50-50 सेट कर देते हैं ताकि थोड़ा बहुत गैप आ जाएगा। अब थोड़ा स्पीड में काम करूंगा मैं। इसके बाद प्लस पे क्लिक करते हैं और इनर सेक्शन ले लो दो कॉलम का, क्योंकि यहाँ पे भी आप देखो पहला कॉलम में कॉन्टैक्ट फॉर्म है, दूसरे कॉलम में गूगल मैप है। तो पहले कॉलम के अंदर हमने क्या करना है, एक फॉर्म लेना है। प्लस पे क्लिक करोगे, एलिमेंटर में पहले से ही एक फॉर्म नाम का विजेट आता है, एफ ओ आर एम, ये आ गया फॉर्म, इसे आप ड्रैग एंड ड्रॉप कर दो।
एज इट is कॉन्टैक्ट फॉर्म यहाँ बन के आ गया ना, ठीक है। अब कॉन्टैक्ट फॉर्म का काम क्या होता है? कॉन्टैक्ट फॉर्म का काम ये होता है, जब भी कोई यूज़र आपकी वेबसाइट पे आएगा और वो कॉन्टैक्ट पेज के ऊपर जंप करता है, उस केस में वो अपना नाम, ईमेल एड्रेस और मैसेज वगैरह राइट करेगा। वो आपसे फ़ोन पे बात नहीं करना चाहता, उसको झिझक हो रही है, तो क्या करेगा वो इस फॉर्म को फिल कर देगा, अपनी रिक्वायरमेंट इसमें फिल करेगा, सेंड बटन पर जैसे ही क्लिक करेगा वो सारी रिक्वायरमेंट, वो कंप्लीट सारे मैसेज आपको ईमेल पे मिल जाते हैं, यानी एडमिन को ईमेल पे मिल जाते हैं। तो कॉन्टैक्ट फॉर्म लगाने का यही फ़ायदा होता है, कोई यूज़र अगर फ़ोन पर बात नहीं कर पा रहा है तो वो डायरेक्टली कॉन्टैक्ट फॉर्म के थ्रू हमें कॉन्टैक्ट कर सकता है, ठीक है। अब ये आ गया। इसके बाद जैसे ही आप इस कॉन्टैक्ट फॉर्म की सेटिंग में जाओगे तो लेफ्ट हैंड साइड पे सारी सेटिंग ओपन होती है। बाय डिफ़ॉल्ट ये नेम फील्ड है, ठीक है, नेम। इसके बाद यहाँ पे आप देखो ये ईमेल फील्ड है और ये मैसेज फील्ड है। अगर आप फ़ोन नंबर फील्ड ऐड करना चाहते हो तो आप ऐड आइटम पे पहले क्लिक करो। जैसे क्लिक करोगे एक नया टैब यहाँ पे ऐड हो जाता है। अब फ़ोन नंबर किस टाइप की फील्ड होती है, नंबर टाइप की फील्ड होती है, उसके अंदर आप नंबर कलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है, टाइप में आपको जाना है और यहाँ पे आप सेलेक्ट करो नंबर, ताकि नंबर टाइप की फील्ड हो जाएगी। लेबल में आप डाल दो P H O N E phone, ताकि यूज़र को पता रहे भाई इस बॉक्स के अंदर एंटर क्या करना है। और प्लेस होल्डर में भी आप लिख दो फ़ोन नंबर। प्लेस होल्डर क्या होता है, इस बॉक्स के अंदर बाय डिफॉल्ट एक हल्का सा ब्लर टाइप का टेक्स्ट दिखाई देगा। देखो ये दिखा दिख रहा है ना, तो ये होता है प्लेस होल्डर। इसी तरह से नेम फील्ड के अंदर ये नेम का प्लेस होल्डर है, ईमेल में प्लेस होल्डर है। अब अगर हमने प्लेस होल्डर ऑलरेडी डाल रखा है, प्लेस होल्डर का काम ये होता है कि वो यूज़र को बताए कि हमें इस बॉक्स के अंदर एंटर क्या करना है। तो लेबल और प्लेस होल्डर दोनों सेम सेम है, तो एक काम करते हैं, जो ऊपर लेबल है इसको हाइड कर देते हैं। इसका ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है, लेबल का हाइड कर दिया। मतलब लेबल और प्लेस होल्डर दो दो बार दिखाने की क्या ज़रूरत है, यूज़र को पता है ना अब कि भाई प्लेस होल्डर यहाँ पे नेम है, मतलब इस बॉक्स में नाम ही एंटर करना है, इसमें ईमेल एंटर करना है। अब इसके बाद फ़ोन फील्ड को अगर आपको ऊपर रखना है तो कैसे ऊपर करोगे आप, ड्रैग कर दो और ड्रॉप कर दो यहाँ पे, ठीक है, फ़ोन नंबर ऊपर आ गया। नेक्स्ट चीज़ बटन में चलते हैं। अगर आपको बटन का टेक्स्ट वगैरह चेंज करना है यहाँ पे, जैसे सेंड लिखा हुआ है, अगर आपको सबमिट वाले बटन की सेटिंग में जाओ, यहाँ पे आप कर दो सेंड इंक्वायरी, कुछ भी टेक्स्ट आप यहाँ पे लिख सकते हो, that's completely up to you, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट कि ये जो फील्ड यहाँ पे फिलअप की जाएंगी, यानी जो कुछ भी डेटा यहाँ फिल किया जाएगा वो किस ईमेल एड्रेस पे सेंड होगा, वो ईमेल एड्रेस कहाँ से सेट करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है। तो इसके लिए लेफ्ट हैंड साइड पे आप देखो एक ऑप्शन मिलेगा ईमेल का, इस पर आप क्लिक करो। टू टू वाले बॉक्स में आप जो भी ईमेल एंटर करोगे वो सारी डिटेल इस पर्टिकुलर ईमेल पे सेंड हो जाती है। तो यहाँ पे आप अपना ईमेल एड्रेस सेंड करोगे, यानी बीइंग एज एन एडमिन आपका ईमेल यहाँ पे आएगा। कोई भी यूज़र नाम, ईमेल, फ़ोन नंबर और मैसेज यहाँ टाइप करके जैसे सेंड इंक्वायरी पे क्लिक करेगा तो आपके ईमेल एड्रेस पे ये सारी डिटेल सेंड हो जाएगी, ठीक है।
कॉन्टैक्ट फॉर्म ऐसे क्रिएट करते हैं, जो हेडिंग वगैरह लिखी है ये सब आप खुद से पुट कर लेना, इतना आपको आ गया है। अब चलते हैं गूगल मैप्स के ऊपर। ये गूगल मैप कैसे एम्बेड होता है, इसका बड़ा अच्छा लॉजिक है। सबसे पहले आपको वेबसाइट ओपन करनी होती है maps dot Google dot com, maps dot Google dot com, ठीक है। अब पहला स्टेप ये होता है कि आपका बिजनेस गूगल मैप पे रजिस्टर्ड होना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट पहले तो यही है, ठीक है। आपका बिजनेस यहाँ पे रजिस्टर्ड होगा तभी गूगल मैप पे डिस्प्ले होगा। अब फॉर एग्जांपल आपने नई नई शॉप खोली है, आपको बिजनेस रजिस्टर्ड करना है, तो तरीका क्या होता है, आप पहले क्या करो, गूगल, गूगल की वेबसाइट जो मैप्स वाली साइट है मैप्स डॉट गूगल डॉट कॉम, उस पर जाओ। अब यहाँ पे आप अपने बिजनेस को सर्च करने की कोशिश करो, रजिस्टर्ड नहीं है अभी आपका, बट आप उस नाम को डालो। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं ले लेता हूँ एक शॉप का नाम Websoft solutions Satna, for example इस नाम से, ठीक है। जब ये नाम डालोगे और ये नाम रजिस्टर्ड है ही नहीं, तो देखो गूगल क्या दिखाएगा, ऐड अ मिसिंग प्लेस। इस पर आप क्लिक कर देना, एक फॉर्म आएगा वो फिल कर देना। फिर गूगल आपके एड्रेस पे, जो भी एड्रेस आप यहाँ पे सेट करोगे, भाई गूगल पे कौन से एड्रेस पे आपका ये बिजनेस लोकेटेड है, उस एड्रेस पे एक कोड जाता है, मतलब बाय पोस्ट एक एनवलप आएगा स्पीड पोस्ट से या you know post office से, वो कोड आपको यहाँ पे गूगल साइट पे जाके वेरीफाई करना होता है। तो यानी पहला स्टेप ये है कि आपको अपने बिजनेस को यहाँ पे रजिस्टर करना होता है। इसके बाद जब बिजनेस आपका रजिस्टर्ड हो जाएगा तो आप क्या करो, उस बिजनेस को पहले सर्च करो। जैसे मेरा बिजनेस यहाँ रजिस्टर्ड है, मैंने सर्च किया, देखिए ये आ गया वेबसॉफ्ट ग्लोबल आईटी सर्विसेज लिख करके आ गया। अब मुझे इसको अपने वेब पेज पे एम्बेड करवाना है, मतलब ये पूरा मैप एम्बेड करवाना है। तो कैसे करेंगे हम, पहले अपने बिजनेस को सर्च करते हैं। जब सर्च हो जाएगा फिर टॉप लेफ्ट साइड पे ये मेन्यू का आइकन आता है हैमबर्गर, इस पर आप क्लिक करो। अब इसके बाद ये ऑप्शन मिलेगा शेयर और एम्बेड मैप, इस पर आप क्लिक करो, एक पॉपअप बन के आएगा। तो यहाँ पे सेकंड वाला टैब है एम्बेड अ मैप, इस पर आपको फिर से क्लिक करना होता है और ये है एच टी एम एल कोड, यहाँ से कॉपी कर लो, कॉपी एच टी एम एल, ठीक है। ये कोड अपनी वेबसाइट में पेस्ट करना होगा या जहाँ भी आपको मैप दिखाना है वहाँ इस कोड को पेस्ट कर दो। अब यहाँ पे तो आप पेस्ट नहीं कर सकते ना, प्लस पे पहले कुछ लेना पड़ेगा ना, भाई कोड कहाँ रखोगे, तो एच टी एम एल का कोड है यानी एच टी एम एल के विजेट में ही जाएगा। तो आप प्लस पे क्लिक करो, एलिमेंटर का सर्च बॉक्स में सर्च करो एच टी एम एल, ये आ गया एच टी एम एल, इसे ड्रॉप करो पहले तो, ताकि एच टी एम एल का बॉक्स है। अब देखो जैसे ही हमने इसको ड्रॉप किया, इसकी सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो गई। अब इस बॉक्स में उस कोड को पेस्ट कर दो, पेस्ट कर दिया, गूगल मैप देखिए यहाँ पे डिस्प्ले होने लग जाएगा। आ गया गूगल मैप। सो इस तरह से आप गूगल मैप को अपने वेब पेज पे ईजिली डिस्प्ले करवा सकते हो। और यहाँ से इसको कर दो वर्टिकल अलाइन मिडल, ठीक है। अब अपडेट कर देते हैं। तो कॉन्टैक्ट पेज भी देखिए हमने ऑलमोस्ट बना लिया है। इसको न्यू टैब में मैं ओपन करूँगा लाइक दिस।
ऑल राइट, सो आप देखो ये सेक्शन हमने क्रिएट कर लिया, इसी के साथ कॉन्टैक्ट फॉर्म भी क्रिएट कर लिया है और ये आ गया गूगल मैप। कितना ईजी है गूगल मैप देखिए एम्बेड करना। तो आई होप कि आपको इतना समझ में आया होगा कि सेक्शंस कैसे यूज़ करते हैं, बैकग्राउंड इमेजेस कैसे लगाई जाती हैं, कॉन्टैक्ट फॉर्म कैसे क्रिएट होता है, एलिमेंटर की हेल्प से कस्टम हेडर कैसे क्रिएट करते हैं। अब कल की क्लास में मैं आपको क्या-क्या बताऊंगा। सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको फुटर बताऊंगा, ये फुटर कैसे क्रिएट करते हैं। प्लस ये देखिए क्लिक टू कॉल का बटन है, जैसे क्लिक करते हैं तो क्लिक टू कॉल हो जाता है। ये बटन कैसे क्रिएट करेंगे, मेन्यूज़ कैसे क्रिएट करते हैं। फिर होम पेज पे हम चलते हैं। अब होम पेज पे मैंने जितना भी एनिमेशन यहाँ पे लिया हुआ है, ये एनिमेशन हम कैसे लगाएंगे ये मैं आपको नेक्स्ट क्लास में बताने वाला हूँ। देखिए जैसे ही मैं स्क्रॉल करता हूँ ये एनिमेशन होता है, कैसे होगा, ये मूविंग कार वाला एनिमेशन भी कल बताऊँगा मैं आपको। इसी के साथ में आप यहाँ पे देखो ये व्हाट्सएप चैट का बटन है, तो जैसे ही कोई इस पर क्लिक करेगा तो बाय डिफ़ॉल्ट यूज़र के सामने हमारा व्हाट्सएप नंबर डिस्प्ले हो जाएगा, वो डायरेक्टली मैं व्हाट्सएप पे मैसेज भेज सकता है। यानी यूज़र को अपने मोबाइल फ़ोन में, अपने डिवाइस में हमारा नंबर सेव करने की ज़रूरत नहीं है, वो बिना सेव किए भी हमसे डायरेक्टली व्हाट्सएप पे चैट कर सकता है। तो ये भी बेसिकली मैं फीचर आपको बताने वाला हूँ कि हम ये कैसे एम्बेड करेंगे अपने WordPress वेबसाइट में। सो, कल की क्लास आपको मिस नहीं करना है और जो कुछ भी क्वेरी या क्वेश्चन है आप डायरेक्टली मुझे कॉल भी कर सकते हो, क्योंकि वेबिनार का ही सॉफ्टवेयर है, ये सिर्फ दो घंटे या कुछ लिमिटेशन होता है इसका, उतने आवर्स का ही चल पाता है। तो सारे क्वेश्चंस के आंसर्स चैट बॉक्स में मैं आपको नहीं दे पाता हूँ। कोई भी क्वेरी क्वेश्चन है बिना हेजिटेशन के, बिना झिझक के आप मुझे मेरे नंबर पे कॉल कर सकते हो। मेरा नंबर फिर से मैं आपको यहाँ पे टाइप कर देता हूँ, नोट कर लो। Let me open it. So यहाँ पे अपना नंबर मैं टाइप करके आपको दिखा देता हूँ, आप चाहो तो सेव कर लेना इस नंबर को। मेरा नंबर है seven triple zero four five zero four eight one. ठीक है, इस फ़ॉन्ट को थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ये काफ़ी छोटा फ़ॉन्ट है, इसको बड़ा करते हैं। Let's make it a little bit bigger. ठीक है, अब आई होप कि आपको नंबर दिख रहा होगा। तो ये नंबर आप मेरा सेव कर लो और कोई भी क्वेरी या क्वेश्चन आप डायरेक्टली मुझे इस पर कॉल कर सकते हो। और प्लीज़ इसकी प्रैक्टिस ज़रूर कीजिएगा। स्टार्टिंग में बहुत सारी जगह से फ्री डोमेन भी मिल जाता है, फ्री होस्टिंग भी मिल जाती है। तो आने वाले क्लासेस में मैं आपको बताऊंगा फ्री डोमेन और होस्टिंग कहाँ से आप ले सकते हो। प्रैक्टिस ज़रूर कीजिए, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपसे बनेगा। ठीक है, और जो भी क्वेश्चन है आप डायरेक्टली मुझे कॉल कर लेना। सो आई होप कि आपको आज की क्लास में मज़ा आया होगा, कुछ नया सीखने को मिला होगा। और मेरी ही वेबसाइट है websoftglobal.com, इसको चाहो तो आप फॉलो करके अपनी खुद की वेबसाइट बना सकते हो। बट कंटेंट जो भी है, टेक्स्ट वगैरह जो है वो यूज़ मत करना, टेक्स्ट कुछ दूसरा यूज़ करना, अदरवाइज़ गूगल आपकी और मेरी दोनों की वेबसाइट को पेनलाइज कर देगा, क्योंकि डुप्लीकेट कंटेंट दो वेबसाइट पे नहीं होना चाहिए। मेरा ओरिजिनल कंटेंट है तो मेरी वेबसाइट इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट आप जो भी प्रैक्टिस करोगे तो आपके एंड पे you know suspension वगैरह हो सकता है डोमेन का, तो ऐसा बिल्कुल भी मत करना। ठीक है, चलिए आ, कल की क्लास में मिलते हैं और एनिमेशन वगैरह सीखेंगे और चैटिंग वगैरह का फीचर हम लगाना सीखेंगे। शेप डिवाइडर भी बताऊंगा मैं आपको, शेप डिवाइडर क्या है वो भी दिखा देता हूँ मैं आपको।
ये है शेप्ड डिवाइडर, आप देख रहे हो ये लहर जैसी जा रही है, इसे कहते हैं शेप्ड डिवाइडर, ये माउंटेन टाइप का। तो ये शेप्ड डिवाइडर भी मैं आपको लगाना बताऊंगा, प्लस मैं आपको प्राइसिंग टेबल भी बनाना बताऊंगा। काफ़ी सारी आप you know companies पे जाओगे, जैसे मैं एक होस्टिंग की कंपनी की साइट खोल लेता हूँ, A two hosting dot com. यहाँ पे आप देखो ये ये बेसिकली प्राइसिंग टेबल होती है। जैसे चार प्लान्स हैं, shared hosting, reseller hosting, VPS hosting, dedicated server. तो इस टाइप की प्राइसिंग टेबल आप कैसे क्रिएट करोगे जहां पे आप अपने प्राइसिंग प्लान्स अपने कस्टमर्स को दिखा सकते हो। तो इस टाइप की प्राइसिंग टेबल भी कल मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। टिल then आराम कीजिए, थोड़ा बहुत रिमाइंड करते रहिएगा जो कुछ भी मैंने आपको बताया है, और मिलते हैं कल की क्लास में। Thank you so much and have a wonderful day.